You have a good question but your question hurts me sir. <laughs> अब देखो ऐसा होता है जनरली बच्चे कहते हैं कि सर आपके पास क्वेश्चन बहुत अच्छे पर आपके जो क्वेश्चन है ना दिल पे लगते हैं, क्योंकि क्वेश्चन के टाइम पे नानी याद आती है। क्योंकि देखो क्या है ना, अपन जब स्टोरी फॉरवर्ड में आगे बढ़ रहे थे, बढ़िया अच्छी अच्छी कहानियां पढ़ रहे थे, और अब अचानक से NCERT Solutions को अपन कर रहे हैं, जो बेसिकली एक क्वेश्चन फिर उसका वही स्पेसिफिक आंसर, तो जनरली यही होता है अभी तक, ठीक है। बट आज हम इसके अंदर थोड़ा कुछ नया करने की कोशिश करेंगे। लाइक क्वेश्चन होगा, उसकी स्टोरी मैं पहले बता दूंगा कि हाँ ये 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 इसकी आउटलाइन है, उसके बाद हम आंसर के ऊपर बढ़ेंगे, ताकि क्या होगा ना कि अपना वो स्टोरी वाला जो माहौल रहा है ना अभी तक के वीडियोस के अंदर, ठीक वही स्टोरी वाला माहौल आपको इस वीडियो के अंदर भी देखने को मिलेगा, और वीडियो जो हो जाएगा बड़ा ही इंटरेस्टिंग, बड़ा ही मजेदार हो जाएगा। तो चलो शुरुआत करते हैं आज के हमारे इस वीडियो की, जिसके अंदर हम देखने जा रहे हैं हमारे History का Chapter nationalism in India के NCERT Solution। तो चलो बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं। तो देखो सबसे पहले क्वेश्चन, प्रश्न है आपसे कि why the growth of nationalism in the colonies is linked to an anti-colonial movement। अब देखो इसने रख दी है दुखती नस पे हाथ इस क्वेश्चन ने। तो कैसे? वो ये पूछ रहा है कि ये जो Nationalism, देशभक्ति की भावनाएं हैं ना, वो हमें एंटी कॉलोनियल मूवमेंट से ही क्यों जुड़ी हुई दिखती है? सीधा साफ क्वेश्चन है। तो देखो बच्चों, जब कोई प्रॉब्लम सामने आती है तभी तो नानी याद आती है, ठीक है। बिना प्रॉब्लम के तो कोई किसी को कोई मतलब लाइक कोई दिक्कत है ही नहीं अगर लाइफ के अंदर, तो वो उसका सॉल्यूशन ढूंढेगा नहीं, उसको फिर किसी Nationalism या फिर किसी भी ऐसे नेशन की जरूरत है ही नहीं। ओके, उसको चाहिए एक प्रॉब्लम। जब प्रॉब्लम सामने आएगी ना तब हमें मिलेगा उसका सॉल्यूशन। तो ठीक उसी तरीके से हमारे सामने प्रॉब्लम थी कॉलोनियलिज्म की। ब्रिटेन ने हमें कॉलोनी बना दिया था, हमारी तरह और कई सारी कंट्रीज को भी उसने कॉलोनी बना दिया था। अब कॉलोनी बनने के बाद वो उनके रिसोर्सेस को निकाल के अपने होमलैंड ब्रिटेन पहुंचा देता था। अब बात आती है कि लोगों को होती थी परेशानी, क्योंकि लोगों की एक है ना इनकम वो बढ़ नहीं रही थी, साथ ही साथ ना ही उन्हें इतना इतनी आजादी से जीने का मौका मिल पा रहा था। तो अब उन्हें लगने लगा कि प्रॉब्लम है और इसका हमें चाहिए सॉल्यूशन। और सॉल्यूशन हमें कब मिलेगा? जब हम इन लोगों को tata bye bye good bye कह देंगे यहां से। मतलब हम क्या करेंगे, एंटी कॉलोनियल मूवमेंट करेंगे कि हमें किसी भी टाइप की कॉलोनी नहीं चाहिए, एज वेल एज हमें हमारे देश के लिए काम करना है, हमें हमारे मनों में देशभक्ति की भावनाएं अब भड़क उठी है, अब हमें Nationalism लाना है और साथ ही साथ एक नेशन स्टेट को हमें बिल्ड करना है। तो कुछ ऐसा इसका आंसर होना चाहिए। तो चलो और भी ज्यादा स्पेसिफिक देखते हैं कि आखिर बुक वाले ने क्या बोला है। तो चलो शुरुआत करते हैं। People discovering Their unity in the process of their struggle with colonialism. कहा जाता है कि जब प्रॉब्लम आती है तो लोग सॉल्यूशन के लिए भागते हैं, लोग स्ट्रगल करते हैं। उस स्ट्रगल के दौरान लोगों को यह लगने लगता है कि अरे हम लोग तो एक जैसे ही हैं, हमारे कल्चर, हमारी लैंग्वेज तो एक जैसे ही है, हमारी प्रॉब्लम भी एक जैसे ही है, तो इसका मतलब यही है कि हम जो लोग हैं वो एक यूनिटी के साथ आगे बढ़ सकते हैं। ठीक उसी तरीके से जब ब्रिटिश रूल इंडिया पे काम कर रहा था तो पूरे इंडिया को ही, इंडिया के हर एक, एक स्टेट को या फिर हम ये कह सकते हैं उनकी प्रोविंसेस को, हर किसी प्रोविंसेस को ही दिक्कत थी, क्योंकि ब्रिटिश रूल चाहता था कि ज्यादा से ज्यादा रिसोर्सेज जो है वो हम अपने मदरलैंड ब्रिटेन लेके चले जाएं और साथ ही साथ हम इनके ऊपर ऐसी पॉलिसीज लागू कर दे जिससे ये है ना कुछ कर ना सके। ठीक है, कई सारे रिस्ट्रिक्शन वो डालना चाहते थे। तो ऐसे में हम लोगों ने स्ट्रगल शुरू किया और उस स्ट्रगल करने के टाइम पीरियड में ही हमने अपने बीच में एक यूनिटी को पाया। The sense of being oppressed under the colonialism provided a shared bond that tied many different groups together. जब हम लड़ रहे थे तो हमें एक दूसरे की भावनाएं समझ में आने लग गई थी, हमें एक ऐसा बॉन्ड हम लोगों के बीच में लगने लग गया था कि अरे ये तो हमारे जैसा ही है, जैसे आपका फ्रेंड है, या फिर मैं कह दूं आपका बेस्ट फ्रेंड है, उसके और आपके बीच में कुछ कम्युनिटीज होगी, उसी कारण वो आपका बेस्ट फ्रेंड बना है। मेरा मानना यह है कि आप जैसे हो ठीक आपका बेस्ट फ्रेंड भी वैसा का वैसा ही होने वाला है, उसका काम करने का तरीका, बोलने का तरीका, ये सारी चीजें आपकी जैसी की जैसी ही होगी, तभी आपने उसको बेस्ट फ्रेंड बनाया है। तो कहीं ना कहीं जब हम काम कर रहे थे साथ में, यूनिटी के साथ में आगे बढ़ रहे थे, तो हम लोगों ने एक है ना बॉन्ड शेयर किया कि हम सभी जो लोग हैं वो एक जैसे ही तो है, अलग क्या है। But each class and group felt the effects of colonialism differently. अब देखो, जरूरी नहीं है कि हमेशा किसी एक अथॉरिटी से किसी एक पर्सन या हर एक पर्सन को नुकसान ही हुआ होगा। कुछ ऐसे होते हैं जो दिमाग चलाते हैं और उसमें भी फायदा उठा लेते हैं, ठीक है, वो अपनी मुश्किलों को अपॉर्चुनिटी में बदलने वाले लोग थे। उन्होंने क्या किया, कॉलोनियलिज्म के साथ ट्रेड करना सीख लिया कि आखिर इनके साथ कैसे मुनाफा कमाया जा सकता है, कैसे इनके साथ इनकम जनरेट किया जा सकता है। अब जिसकी इनकम जनरेट हो रही है, उसे प्रॉफिट मिल रहा है, फ्रीली वो अपना ट्रेड कर पा रहा है, वो क्यों चाहेगा कि इस कॉलोनियलिज्म को यहां से भगाया जाए। तो ऐसे में कुछ ग्रुप्स ऐसे थे जो चाहते थे कि हमें आजादी चाहिए, हमें इस कॉलोनियलिज्म से छुटकारा चाहिए, पर कुछ ऐसे भी ग्रुप्स थे जो अभी भी कॉलोनियलिज्म को सपोर्ट कर रहे थे। Their experiences were varied and their notion of freedom were not always the same. जरूरी नहीं है ना कि जैसा मुझे लगता हो वैसा अगले को भी लगे, जैसा एक ग्रुप को लगता हो, अगर जो पैसा कमा रहा है, जिस ग्रुप के पास पैसा आ रहा है, तो उसको तो कभी कोई दिक्कत आने वाली नहीं है ना। तो जिस ग्रुप को पैसा कमाने से रोका जा रहा है उसको तो दिक्कत आएगी, उसकी प्रॉब्लम और जो पैसा कमा रहा है उसकी प्रॉब्लम हमेशा अलग-अलग होगी।
अब इतने सारे ग्रुप्स थे हमारे इंडिया के अंदर, तो एक लीडर भी तो चाहिए कि इन ग्रुप्स को एक जगह लाया जाए। तो उसको लाने के लिए हमारे सामने आते हैं हमारे महात्मा गांधी, हमारे बापू। अब बापू जो है ना वो कांग्रेस की लीडरशिप में आते हैं, उतरते हैं। वो बोलते हैं कि एक काम करो, किस कुछ को फायदा हो रहा है, कुछ को नुकसान हो रहा है, सब एक साथ आ जाओ, ठीक है ना। हम एक काम करते हैं कि हम पहले इन लोगों को भगाते हैं, फिर फायदे नुकसान की बातें हम बाद में कर लेंगे, ठीक है ना। वो हम डिस्कस कर लेंगे कि कैसे कैसे हमें काम करना है, पर पहले इनको तो भगाओ, प्रॉब्लम ज्यादा है ना लोगों को। अ, अगर हम देखें तो आप देखोगे कि अगर लाइक एक एरिया के अंदर हंड्रेड मतलब सौ जने रहते हैं, ठीक है, सौ लोग रहते हैं, तो उसमें से लगभग सिर्फ दस लोग ही पैसे वाले होने वाले हैं। मतलब जो नंबर्स हैं पॉपुलेशन के अंदर रिचेस का, वो बहुत कम होता है एज कंपेयर टू पुअर्स के, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ज्यादा जो लोगों की संख्या थी वो किसकी थी, गरीबों की थी। अब महात्मा गांधी जी ने बोला ज्यादा लोगों को प्रॉब्लम हो रही है, कम लोगों को फायदा हो रहा है, तो इसके लिए हमें एक मूवमेंट चलाना होगा और साथ में आके इस ब्रिटिश रूल को यहां से खत्म करना होगा। पर जैसा कि आपको पता है कि ये एक इंडिया है, अगर आ, हमारे यहाँ पे कुछ एक छोटा सा भी काम होगा, लेट सपोज शादी का भी माहौल होगा ना, तो उसमें भी फूफा जी मुंह चढ़ा के बैठ जाएंगे। क्यों बैठ जाएंगे? मजा आता है, अलग ही उसके वो मतलब उनकी चलती जा रही है, ठीक है ना। तो ठीक उसी तरीके से अब इतने सारे ग्रुप्स, इतने सारे कल्चर्स, लैंग्वेजेस को फॉलो करने वाले लोग एक साथ आएंगे तो बेटा कंफ्लिक्ट तो होना ही है ना, लड़ाई तो होगी, क्योंकि मनोरंजन तो सबको चाहिए ना। हमारे इंडिया वो है कि हम जेसीबी की खुदाई देखने बैठ जाते हैं आधे एक घंटे तक, तो कि अच्छा ऐसा होता है क्या, ऐसा चलाना पड़ता है क्या, अच्छा ऐसे, अच्छा ऐसे। तो ये सारी चीजें हमारे है ना एक ब्लड के अंदर है, ठीक है, ये हम दूर नहीं कर सकते। ये हमारा ब्लड, ब्लड के अंदर ये है ना एकदम इनबिल्ट हो चुका है कि हमें मजा आता है पंचायतियां करने में, ठीक है, मजा आता है ये ऐसी एंटरटेनमेंट, ऐसे मसाले चीजें देखने में। तो लड़ाई तो होनी ही होनी है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन बता रहा है how the first world war help the help in the growth of the national movement in India. अब देखो इंडियंस के साथ पूछा जा रहा है कि इंडियंस का जो ये नेशनल मूवमेंट था ना, इसको एक पुश मिलता है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के कारण। अब क्यों, कैसे, ये भी तो बताओ ना कि आपने तो ये कह दिया कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ, उस फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के कारण लोगों ने नेशनलिज्म को फॉलो करना ज्यादा शुरू कर दिया, पर क्यों, कोई कारण भी तो होगा। और इसी के साथ एक क्वेश्चन है, explain any four, any four facts to show how did the first world war help in the growth of the national, national movement in India, ये पूछा जा रहा है। तो देखो बच्चों, हमें यह तो पता था कि हमें प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम किससे है, ब्रिटिश रूल से है। अगर क्या हो कि खाने के अंदर थोड़ा नमक ज्यादा हो जाए तो खाना और ज्यादा बेस्वाद हो जाएगा। खाने में एक लिमिटेड नमक होता है ना तो अच्छा लगता है, लिमिटेड मसाले डलते हैं तो अच्छा लगता है, पर जब ओवर होने लग जाता है ना तो होती है प्रॉब्लम।
अब इंडियंस के साथ ये था कि ब्रिटिशर्स जो है लगातार हमें लूटते जा रहे थे, हमारे रिसोर्सेज को लेके जाते जा रहे थे, साथ ही साथ हमारे ऊपर कई सारी पॉलिसीज को इंप्लीमेंट कर रहे थे, हमारे लोगों को मार रहे थे, हंटर से, कोड़े से, उन सभी पे कोड़े बरसा रहे थे, बहुत ज्यादा लोगों को परेशान कर रखा था। पर लोग टिके हुए थे कि चलो कोई बात नहीं, चल रहा है चल रहा है, चलने दो। पर जैसे ही फर्स्ट वर्ल्ड वॉर होता है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर पूरे वर्ल्ड की ही सिचुएशन को ध्वस्त करके रख देता है, उसकी पूरी बैंड बाजा बारात बजा देता है। क्यों? क्योंकि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जो है वो इतना ज्यादा मैसिव होता है कि हर एक कंट्री उसके इकोनॉमिक और पॉलिटिकल स्ट्रक्चर को बरकरार नहीं रख पाती है। कई सारे देशों के अंदर देखा जाता है कि वहां की पॉलिटिकल अथॉरिटीज जो है वो चेंज होने लग गई थी, राजाओं के कई सारे राजाओं के शासन जा चुके थे, कई सारे नए राजा भी आ चुके थे। साथ ही साथ हमें देखने को मिलता है कई सारे देशों की जो इकोनॉमी थी अब वो वर्ल्ड वॉर वन से पहले वाली इकोनॉमी नहीं रही थी। जैसे कि पहले कुछ देश ऐसे थे जो पहले बहुत ज्यादा पैसा कमाते थे, पर वर्ल्ड वॉर होने के कारण उन्होंने सारा पैसा लगा दिया अपने वॉर के अंदर और वो पूरे के पूरे हो गए बर्बाद, वो पूरे के पूरे हो गए खत्म। अब उनके पास पैसा था नहीं। अब पैसा नहीं होने के कारण सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही तो आनी थी कि वो अपने आप को कैसे मेंटेन कर पाते। तो हम ये देखते हैं कि वो अपनी इकोनॉमी को मेंटेन नहीं कर पाते, अपने पॉलिटिकल स्ट्रक्चर को मेंटेन नहीं कर पाते। इंडिया के अंदर भी सेम था। अब इंडिया के अंदर पॉलिटिकल स्ट्रक्चर तो अभी तक फिक्स हो चुका था जो ब्रिटिशर्स थे, पर बात आती है इकोनॉमी की। ब्रिटिशर्स का साफ तौर पे था कि अगर हमें कोई भी प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है ना, तो हमें क्या करना है कि इन लोगों से पैसा ले लेना है, ठीक है, बात खत्म, हमें ज्यादा सोचना ही नहीं है। मतलब अगर गोलगप्पे खाने जाने हैं तो हम अपनी पॉकेट मनी का यूज क्यों करें जब हम अपनी मम्मी से पैसे ले सकते हैं। ठीक उसी तरीके से ब्रिटिशर्स ये कहते थे कि आ, हमें प्रॉब्लम है, हमने इन लोगों को कॉलोनी बनाया, इंडियंस को कॉलोनी बनाया है, ठीक है, हमें प्रॉब्लम है, हमें खर्चा करना है तो पैसा ये देगा। तो यही हमारे साथ हो रहा था। ब्रिटिशर्स जो थे वो वर्ल्ड वॉर वन में बहुत ज्यादा एक्टिव थे, उन लोगों के बहुत ज्यादा एक्सपेंस हमें देखने को मिलते हैं वर्ल्ड वॉर वन के अंदर। डिफेंस एक्सपेंडिचर लगातार बढ़ता जाता है और उसके लिए जो पैसा है ना <laughs> वो इंडियन से लेके जाते हैं कि लो तुम एक काम करो, तुम्हारे पास बहुत है, तुम तो सोने की चिड़िया हो, तुम तो पता नहीं क्या क्या ही हो, तुम एक काम करो पैसा दे दो, हम वहां लगाते हैं, कुछ अच्छा हो जाएगा तो अपने देश का ही भला है, लाइक लाइक हमारा ही हमारा ही भला है, हमारी पावर ज्यादा बढ़ जाएगी तो तुम्हें भी खुशी होगी कि तुम किस रूल, किस अथॉरिटी के अंडर में काम कर रहे हो। तो ऐसे टाइम पीरियड में लोगों की समस्याएं बढ़ना शुरू हो जाती है। अब लोगों को लगने लगता है कि हम इकोनॉमिकली हम बहुत ज्यादा पुअर हो चुके हैं, अब हमारे पास पैसा नहीं है, खाना खरीदने तक का पैसा नहीं है, रोटी कपड़ा और मकान तीनों ही हमारे लिए मुश्किल हो गया है। अब लोग कहते हैं कि क्या करें, दिक्कत किस वजह से आई है? दिक्कत आई है इस अथॉरिटी यानी कि ब्रिटिश रूल के वजह से। अब इस ब्रिटिश रूल को हम यहां से उठा के बाय बाय कह देते हैं, इनको यहां से भगा देते हैं। तो लोगों के मनों में जागती है देशभक्ति, हमें एक देश बनाना है जिसमें हमें ब्रिटिश रूल नहीं चाहिए। तो कारण आपको अब मिल चुका है और अब हम शुरुआत करते हैं इस क्वेश्चन के आंसर की। War created a political and economic situation, led to a huge increase in the defense expenditure, which was financed by the war loans and increasing अब जब ब्रिटिश रूल जो है वर्ल्ड वॉर वन के अंदर लग रहा था तो उसके बहुत ज्यादा खर्चे होते हैं। अब खर्चे होते हैं तो उसको कई सारे वॉर लोन्स लेने पड़ते हैं, कर्जा लेना पड़ता है। साथ ही साथ उसने अपने जो टैक्सेस है उन्हें भी उसने बढ़ा दिया, कस्टम ड्यूटीज उसने बढ़ा दी, इनकम टैक्स को उसने इंट्रोड्यूस कर दिया, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों से पैसा वसूल किया जा सके और फिर मजे से एकदम डिफेंस एक्सपेंडिचर करके एकदम मतलब वॉर के अंदर एकदम हीरो बन जाए। ठीक है, वो ये करना चाहते थे। साथ ही साथ जब वॉर चलती है बच्चों, तो वॉर के अंदर है ना रिक्रूटमेंट हो रही थी, फोर्स रिक्रूटमेंट होती थी। गांव में आते थे, लोगों को पकड़ के लेके चले जाते थे और वहां पे उनको ले जाते थे वॉर के अंदर और वॉर में उनको शहीद करवा के आ जाते थे। तो ऐसे में देखा जा रहा था कि लोगों से कई सारा टैक्सेस टैक्सेस लिया जा रहा था, उनको बिना मन उन्हें रिक्रूट किया जा रहा था आर्मीज के अंदर। साथ ही साथ जो क्रॉप्स थी उस टाइम पीरियड में देखा जाता है 1917 से 18 के टाइम पे कि लगभग अब इंडिया का जो एग्रीकल्चर प्रोडक्शन था ना वो भी अब थोड़ा सा हिलने लग गया था, क्योंकि हमारी क्रॉप्स जो थी वो फेल होने लग गई थी। अब जब क्रॉप फेल होने लग जाएगी तो हमारे पास फूड जो है वो नहीं बचेगा, हमारे पास फूड की एक्यूट शॉर्टेज होने लग जाती है। जैसे ही फूड की कमी पड़ती है हम लोग चिल्लाने चिल्लाने लग जाते हैं, एकदम त्राहिमाम हो जाता है हर जगह कि पैसा तो नहीं है, फिर साथ ही साथ फूड भी नहीं है। फिर देखा जाता है कि बीमारियां भी स्प्रेड होना शुरू हो जाती है, कई सारी डिजीजेस जो है वो 1919 के टाइम पे देखी जाती है, जिसके कारण हमारे इंडिया के अंदर कई सारे लोग मरना शुरू कर देते हैं। और लगभग एक सेंसस की माने तो लगभग 12 टू 13 मिलियन पीपल जो है वो फेमाइंस और डिजीजेस के कारण उस टाइम पीरियड के अंदर मर जाते हैं। तो ऐसे में अब इंडियंस को लगता है कि इस सारी की सारी ये जो प्रॉब्लम हुई है ना वो हुई है ब्रिटिश रूल के वजह से। अब ब्रिटिश रूल से लड़ना है, अकेले हम लड़ नहीं सकते, तो उसके लिए हमें जरूरत है यूनिटी की। कम्युनिटी को साथ साथ लाना होगा, सारे सोशल ग्रुप्स को साथ लाना होगा, उनके बीच में यूनिटी को फॉर्म करना होगा। और यूनिटी को फॉर्म करने का एक ही तरीका था कि उन्हें देशभक्ति का पाठ पढ़ाया जाए, उन्हें बताया जाए कि देखो ये हमारा देश है, ये हमारी भारत माता है, इसके लिए हमें काम करना पड़ेगा और जब हम इनके लिए काम करेंगे तब हम इन अंग्रेजों से आजादी पाएंगे और आजादी मिलते ही हमारे सारे दुख दर्द खत्म हो जाएंगे, ऐसा उन लोगों का मानना था। अब बात आती है कि why Indians was outraged by Rowlatt Act. बड़ा ही नन्ना मुन्ना एकदम प्यारा सा क्वेश्चन पूछ लिया कि हमें गुस्सा क्यों आया जब रॉलेट एक्ट हमारे सामने आया। मुझे उसकी शक्ल पसंद नहीं आई थी इसलिए मुझे उसके ऊपर गुस्सा आ गया, बस इतना ही है क्या? अरे नहीं, देखो रॉलेट एक्ट जो है वो एक एक्ट था, एक कानून था, एक रूल था। अब कानून क्यों नहीं पसंद आएगा? क्योंकि उसके अंदर जो लाइक चीजें होगी वो हमें अच्छी नहीं लग रही होगी, इसलिए हमें रॉलेट एक्ट पसंद नहीं आया होगा। और पसंद नहीं आएगा और ब्रिटिश जो है वो उसको इंप्लीमेंट कर रहे थे तो हमें गुस्सा भी आएगा। तो जाहिर तौर के ऊपर कुछ उसमें ऐसी चीजें हमें देखने को मिली होगी। रॉलेट एक्ट जो है ना वो ब्रिटिशर्स इसलिए लाते हैं क्योंकि महात्मा गांधी जी हमारे इंडिया में आके अंग्रेजों के छक्के छुड़ाने लग गए थे। महात्मा गांधी जी तीन सत्याग्रह कर देते हैं, सक्सेसफुल हो जाते हैं। अब ब्रिटिश डरने लग जाता है कि करे क्या, करे क्या, करे क्या, इनको रोकना पड़ेगा। तो ऐसे में वो पॉलिटिकल एक्टिविटीज को रोकने के लिए रॉलेट एक्ट को 1919 के अंदर लेके आते हैं। बड़ी ही जल्दी जल्दी के अंदर पार्लियामेंट से इसको पास करवा देते हैं और पार्लियामेंट से पास होते ही ये डायरेक्ट हमारे ऊपर इंप्लीमेंट हो जाता है। महात्मा गांधी जी को लगता है कि यह तो गलत है, ये कोई तरीका नहीं होता कि आपको लाइक किसी की पॉलिटिकल एक्टिविटीज को रोकना था, उसके लिए आप रॉलेट एक्ट लेके आ गए। पर रॉलेट एक्ट यहीं तक खत्म नहीं हो जाता है। रॉलेट एक्ट यह चाहता था कि जितने भी लोग हैं, जितने भी लोग हैं वो ब्रिटिश के अंदर बने रहे। अगर वो लोग कभी भी ब्रिटिश के बारे में गलत बोलते हैं, गलत सोचते भी हैं, विचारते भी, मतलब रात को गलत सपना भी आ गया, तो उन्हें दो साल की जेल हो सकती थी और उस जेल के लिए उनका कभी भी ट्रायल भी नहीं होता, मतलब कोर्ट वगैरह नहीं लेके जाया जाता। बस अगर आपके ऊपर शक है कि आप जो है ब्रिटिश के अगेंस्ट हो सकते हो तो आपको पकड़ा जाता, घर से उठाया जाता, जेल में डाला जाता और दो साल तक आपको जज के सामने भी नहीं लेके जाया जाता। अगर जज के सामने जाते तो आप अपने आप को निर्दोष प्रूफ कर सकते थे ना। तो इसका मतलब यही था कि अब आप अपने आप को निर्दोष भी प्रूफ नहीं कर सकते थे। अगर पुलिस ने आपको उठा लिया मतलब गई दो साल की, अब बात ही खत्म। यह जो चीज थी ना, यही कारण था कि रॉलेट एक्ट का लोगों के बीच में बड़ा ही विरोध जन्म हो चुका था। तो कहीं ना कहीं ये सारी चीजें हमें देखने को मिलती है रॉलेट एक्ट की वजह से। तो अब थोड़ी सी कहानी पढ़ लेते हैं कि आखिर आंसर में क्या लिखा है। तो देखो, रॉलेट एक्ट जो है 1919 में इंट्रोड्यूस होता है। ओके, दिस एक्ट जो है ये बहुत जल्दी जल्दी में पारित किया गया था, हमारे इंडियन मेंबर्स ने मना भी किया, तो फिर उसके बावजूद भी लेजिस्लेटिव काउंसिल में इसे पास कर दिया गया। जैसे ही गवर्नमेंट ने इसे इंप्लीमेंट किया तो गवर्नमेंट के पास बहुत सारी पावर आ जाती है, मतलब एकदम वो राजा बन जाती है कि अब तो देखो कोई बोलता है हमारे बारे में तो चुटकियों के अंदर उसे उसकी चुटकी बजा के उसको अंदर कर दिया जाएगा। करता क्या था, it allowed detention of political prisoners without trial for two years. Political prisoners को दो सालों तक कहा जेल में रखा जा सकता था, उनको प्रिजन में डाला जा सकता था और उनका कोई भी ट्रायल नहीं होता। तो इसी कारण से रॉलेट एक्ट का विरोध किया गया, रॉलेट एक्ट का गुस्सा जो है लोगों में बनाया गया। अब हम बात करते हैं why Gandhi ji decided to withdraw the non cooperation movement. Gandhi ji को ऐसा क्या जचा कि उन्होंने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को पूरा का पूरा विड्रॉ कर दिया। लाला क्यों विड्रॉ किया, कोई कारण रहा होगा ना, ऐसा थोड़ी है कि महात्मा गांधी जी गुजर रहे थे पार्क से, उन्होंने सोचा यार बहुत समय हो गया है, क्यों चला है इस नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को, मुझे स्ट्रेस हो रहा है, मुझे एंजाइटी हो रही है, मुझे मूड स्विंग्स आ रहे हैं, तो एक काम करते हैं इसको बंद कर देते हैं। ऐसा थोड़ी हुआ था, गांधी जी थे वो, कोई ऐसे हमारे जैसे कोई बच्चे या आम आदमी थोड़ी थे, वो गांधी जी थे, महात्मा थे वो। उनका कोई ऐसा कारण रहा होगा, ऐसा इंटेलेक्चुअल जो समझदारी वाला जो कारण रहा होगा ना, वो पूछ रहा है, ठीक है।
अब नॉन कॉपरेशन की कहानी मेरी जुबानी। तो देखो बच्चों, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट है ना, वो महात्मा गांधी जी को इसलिए शुरू करना पड़ा था क्योंकि महात्मा गांधी जी ने देखा था कि रोलेट एक्ट सत्याग्रह जब महात्मा गांधी जी बंद करते हैं तो उस समय उस सत्याग्रह के अंदर मुस्लिम लोग जो थे इतना पार्टिसिपेट नहीं करते। तो महात्मा गांधी जी को लगता है हिंदू और मुस्लिम को साथ में लाना पड़ेगा और इशू मिल जाता है खिलाफत इशू। अब महात्मा गांधी जी खिलाफत इशू के साथ हो जाते हैं, कांग्रेस को भी मना लेते हैं और महात्मा गांधी जी कहते हैं कि अब खिलाफत इशू और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हम साथ साथ करेंगे। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को चलाया जाता है शहरों में, गांव में, हर जगह नॉन कॉपरेशन मूवमेंट शुरू हो जाता है। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट का सादा सा मतलब यही था कि हमें है ना ब्रिटिशर्स के साथ कॉपरेट नहीं करना है, हमने इन लोगों को कॉपरेट किया है, इसके कारण ही वो इंडिया में एस्टेब्लिश हो पाए हैं। अगर हम इनका कॉपरेशन छीन लेते हैं, अब अगर हम इनका साथ नहीं देते हैं तो ऑटोमेटिकली ही ब्रिटिश राज हमारे इंडिया से खत्म हो जाएगा, ऐसा गांधी जी का मानना था। और उसके लिए हमें इसको बॉयकॉट करना पड़ेगा, इसके फॉरेन गुड्स को बॉयकॉट करना पड़ेगा, इनकी जॉब्स को हमें छोड़ना पड़ेगा, कॉलेज जो इनके इंस्टीट्यूशन है, कॉलेजेस स्कूल्स, उनको हमें छोड़ना होगा। ये नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में था। पर धीरे धीरे अब जो लोग हैं ना नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को स्प्रेड करवाते जा रहे थे। पर सबसे बड़ी दिक्कत ये थी ना कि महात्मा गांधी जी का विचार था सत्याग्रह के बारे में कि हमें सत्य का आग्रह करना है, हमें अहिंसा का पालन करना है, लड़ाई नहीं करनी है, वायलेंस नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ है ना हमें अपनी बात को उन तक पहुंचाना है। पर हम थे इंडियंस, हमें चाहिए खाने में मसाला, हमें चाहिए एंटरटेनमेंट। अब इस एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट के लिए हमने इस विद्रोह को वायलेंट बना दिया। इसके अंदर हम हिंसा को लेकर आ गए और उस हिंसा के कारण ही महात्मा गांधी जी को लगा अरे ये थोड़ी करना था, यह हिंसा कर दी तो बस खत्म कहानी, हिंसा के लिए तो मना किया था और हिंसा इन्होंने कर दी तो खत्म कहानी। तो महात्मा गांधी जी का यह एक मोटा मोटा कारण बनता है नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को विड्रॉन करने का। अब चलो देख लेते हैं कि इन्होंने क्या कहा है, तो पढ़ो क्या लिखा है। इन फरवरी 1922 महात्मा गांधी ने डिसाइड किया कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को हमें विड्रॉ कर देना चाहिए। सर फरवरी 1922 मतलब सर फरवरी में क्यों किया सर, वैलेंटाइंस डे आता है इस कारण क्या? <laughs> अरे नहीं, देखो फरवरी के अंदर चोरा चोरी चोरी चोरा इंसिडेंट होता है गोरखपुर उत्तर प्रदेश के अंदर, जहां पे महात्मा गांधी जी को यह अच्छे से समझ में आ जाता है कि हमारे इंडियंस को मसाला चाहिए, एंटरटेनमेंट चाहिए, ये सादा भोजन नहीं कर सकते, मतलब ये सादा सादा सत्याग्रह को फॉलो नहीं कर सकते। इनको समझ में नहीं आया है कि सत्याग्रह आखिर है क्या, ये अभी भी वायलेंस का साथ दे रहे हैं और अगर ये वायलेंस का साथ देते रहेंगे तो हो सकता है कि ब्रिटिश रूल जो है वो इनकी अच्छे से पिटाई विटाई करके इनको ठिकाने बिठा देगा। तो वो तो महात्मा गांधी जी को करना नहीं था।
तो इसी कारण से महात्मा गांधी जी फरवरी 1922 के अंदर नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को विड्रॉन कर देते हैं। He felt movement was turning violent in many places, satyagrahi needed to be properly trained. उनको उनको समझाओ, बिठाओ, अच्छे से समझाओ कि भाई देखो मास स्ट्रगल चलाना है, कोई घर पे लाइक घर की लड़ाई तो है नहीं, डोमेस्टिक वायलेंस तो है नहीं कि घर के बड़े बड़े बुढ़े हैं वो बैठ के और सुलझा लेंगे, ये तो देश का मामला है, तो हमें इसके लिए समझदारी से काम करना होगा, समझदारी से कदम उठाना होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is mean by the idea of satyagraha. आखिर यह सत्य सत्याग्रह है क्या? मतलब सत्याग्रह मतलब जैसे किसी का होता है सत्यानाश, तो वैसे ही है ये सत्याग्रह। नहीं, ऐसा नहीं है। <laughs> सत्याग्रह देखो मैं है ना हिंदी में इतना अच्छा नहीं हूं, मेरे कभी भी हिंदी में अच्छे मार्क्स नहीं आए हैं, ठीक है, बट हाँ मैं ये कह सकता हूं कि मुझे उतनी तो आती है कि जितने में मैं तुम लोगों को समझा सकता हूं कि आखिर सत्याग्रह, ठीक है। सत्याग्रह का संधि विच्छेद होता है सत्य प्लस आग्रह, मतलब सत्याग्रह को तोड़ोगे तो सत्य प्लस आग्रह बनता है। सत्य का मतलब होता है सच और आग्रह का मतलब होता है कहना, उसको बताना, आग्रह करना। तो सत्य का आग्रह, जो सच है उसका आग्रह करो, तो यह सत्याग्रह का आइडिया था, मोटा मोटा यही आइडिया था। सत्याग्रह यह कहता है कि देखो हमें है ना अपनी बात, हमारा उद्देश्य अगर सच्चा है, ठीक है, हमने जो मोटिवेशन ले रखा है अगर वो सच्चा है, जिस चीज के बारे में हम सोच रहे हैं अगर वो उद्देश्य सच्चा है, तो उसके लिए हम लड़ सकते हैं, हम कुछ भी कर सकते हैं, और उसके लिए हमें डोले शोले बनाने की जरूरत नहीं है। हमें है ना एकदम मतलब वो कौन सी आ, कौन है वो एक्टर है ना, ये क्या नाम है उसका, टाइगर, टाइगर श्रॉफ, उसकी जैसी बॉडी बनाने की कोई जरूरत नहीं है, जॉन इब्राहिम वगैरह बनने की जरूरत नहीं है। हमें तो सिर्फ चाहिए हमारा सत्य के ऊपर डेडिकेशन, मतलब हमें चाहिए एकदम मतलब ढीठ पंक्ति, हमें एकदम ढीठ होकर खड़े हो जाना है कि हमें तो यही पता है, हम तो ऐसे ही करेंगे, ठीक है। तो ऐसे करके उस जो भी आपका इविल है उसके सामने आपको खड़े हो सकते हो और उसको कहिए तुम गलत हो मैं गलत नहीं हूं, और मेरा उद्देश्य जो है वो भी सच्चा है, अब तुम्हें झुकना होगा मैं नहीं झुकूंगा। तो ऐसे आपको सत्याग्रह के अंदर कहना पड़ सकता है। अब सत्याग्रह की जो कहानी है वो शुरू होती है सच की डिस्कवरी के साथ। डिस्कवरी मतलब सर हमें ढूंढना पड़ेगा सबसे पहले तो कि आखिर सच क्या है, क्या जिस उद्देश्य के बारे में हम काम कर रहे हैं वो सही है, क्योंकि जरूरी नहीं है कि आप जो सोचते हो वो अगला भी सोचता हो, जो आप मानते हैं वो सोसाइटी भी मानती हो। तो उसके लिए सबसे पहले हमें यह पता करना होगा कि सच क्या है, सत्य क्या है। और अगर सत्य हमें पता पड़ेगा तो सत्य की उस पावर के साथ आप अपने जिंदगी और आप अपने देश, आप अपनी सोसाइटी में कुछ भी बदलाव ला सकते हैं। तो ऐसे में it is suggested that if the cause was true, कारण सच्चा है, if the struggle was against injustice, अगर आपका स्ट्रगल जो है वो इनजस्टिस, अन्याय के खिलाफ है, then the physical force not necessary to fight the oppressor. तो इसके लिए आपको किसी भी पावर, मतलब डोले शोले बनाने की, जिम विम में पैसा खर्च करने की, प्रोटीन पाउडर पीने की जरूरत नहीं है। डायरेक्ट भिड़ जाओ उस व्यक्ति से जो गलत है, क्योंकि जो गलत करता है बच्चों उसको अच्छे से ये चीज पता होती है कि वो गलत कर रहा है। अगर गलत कर रहा है तो बस उसको इस चीज का एहसास दिलाना होगा कि तुम गलत हो, और अगर हम सही हैं तो हम खड़े हो सकते हैं, हमें फिजिकल फोर्स की जरूरत नहीं है, क्योंकि एक दिन एक टाइम में उसका जो कंसाइंस है, उसके सोचने की जो शक्ति है, वो उसे बताएगी कि जो तुम कर रहे हो वो गलत है और तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। और यही था आइडिया ऑफ सत्याग्रह कि हमें लोगों को बदलना नहीं है, हमें लोगों की सोच को बदलना है। अब यह पूरी स्टोरी हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है। एंड मैं एक ये, ये जितना तो मैंने आपको बता ही दिया है कि हम आप अपनी विजय पा जाएंगे अगर हमारा, अगर हमारा जो मोटिव है वो सच्चा है। गांधी जी जो है वो अहिंसा के धर्म को सर्वोपरि मानते थे, मतलब अहिंसा जो है वो महात्मा गांधी जी के लिए सबसे ऊपर थी। देखा जाए तो सही भी और कुछ लोगों के लिए देखा जाए तो नहीं भी, ठीक है। अब वो आपका ओपिनियन है कि आपको ये सही लगता है कि नहीं लगता है। मेरा पर्सनल ओपिनियन ये है, महात्मा गांधी जी हम सभी लोगों से बहुत ही ज्यादा इंटेलेक्चुअल थे, लाइक हम कभी बराबरी नहीं कर सकते उनकी, ठीक है। तो ऐसे में महात्मा गांधी जी जो, जो, जो भी डिसीजन लिया होगा, जो भी उन्होंने किया है ना, वो बेस्ट है, ठीक है। ओके, मेरी साइड से ओके, लाइक अगर कोई टीचर के एज एन टीचर से पूछता है कि लाइक सर आपका क्या मानना है, क्योंकि कमेंट सेक्शन में कई लोग ऐसे ही बोलने वाले कि सर ऐसा थोड़ी होता है, ये वो ये वो, आप तो बस पढ़ा रहे हो, आप खुद नहीं मानते हो, तो अरे बेटा ऐसा कुछ भी नहीं है, गांधी जी की भावनाएं इधर भी है, ठीक है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Write a newspaper report on the Jallianwala Bagh massacre. अब बात की जा रही है कि आपको एक रिपोर्ट लिखनी है जलियांवाला बाग मैसेकर के बारे में, मतलब जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था उसके बारे में एक प्यारी सी छोटी सी मुन्नी सी रिपोर्ट आपको देनी है। जलियांवाला बाग हम ये कह सकते हैं हमारे भारतीय History, मतलब इंडियन History के अंदर अभी तक का सबसे हम जघन्य, ठीक है, जघन्य अपराध रहा था जो कि जनरल डायर ने किया था। अब जलियांवाला बाग हुआ क्यों था, पहले उसकी मतलब अगर आपको रिपोर्ट ही लिखनी है तो पहले स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं, ठीक है ना। इसमें थोड़ा आगे से दे रखा है पर मैं आपको थोड़ा और भी पहले से बता देता हूं। तो देखो, जलियांवाला बाग हत्याकांड होने से पहले उस समय का जो माहौल था वो चल रहा था रॉलेट एक्ट का। रॉलेट एक्ट जो था उसका विरोध चल रहा था, हर जगह उसका विरोध चल रहा था। महात्मा गांधी जी ने रॉलेट एक्ट के अगेंस्ट में 6 अप्रैल को, सिक्स ऑफ अप्रैल को हड़ताल के बारे में कह दिया था कि अब हड़ताल शुरू हो चुकी है। जैसे ही महात्मा गांधी जी हड़ताल का कहते हैं तो हम लोग तो परेशान बैठे थे, हमें तो लड़ने का मौका चाहिए था। हम लोग जो है रैलीज निकालना शुरू कर देते हैं, बहुत सारे इंसिडेंसेस, बहुत सारी सिचुएशंस को हम क्रिएट करना शुरू कर देते हैं। ऐसे चलते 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 10 तारीख तक बात पहुंचती है। 10 तारीख को, 10 अप्रैल को सिचुएशन और भी खराब हो जाती है पंजाब साइड के इलाके में। वहां पे डॉक्टर, डॉक्टर कौन से थे अपने, सैफुद्दीन किचलू थे और डॉक्टर सत्यपाल थे। इन दोनों को तो पहली बात अरेस्ट कर लिया जाता है और महात्मा गांधी जी को पंजाब और दिल्ली साइड का जो इलाका होता है वहां पे एंट्री आने से या फिर कहते हैं जाने आना जो भी है उनका बंद कर दिया जाता है कि महात्मा गांधी जी अब इस एरिया के अंदर नहीं जा सकते हैं। क्यों? क्योंकि वहां पे अब हिंसा भड़क चुकी थी, वहां पे अब लोग जो है वो वायलेंस करना शुरू कर दिए थे। अब होता क्या है कि 13 अप्रैल की तारीख आती है। 13 अप्रैल को था वैसाखी का त्योहार। वैसाखी का त्योहार मनाने के लिए हमेशा से जलियांवाला बाग में आसपास के जितने भी गांव के लोग थे ना वो इकट्ठा हुआ करते थे जलियांवाला बाग में। जैसे कि आपने देखा होगा त्योहार होता है, कोई भी फेस्ट आता है तो हम मार्केट जाते हैं, तो मार्केट जो था वो उस टाइम शहरों में होता था और अमृतसर का जो जलियांवाला बाग था उसके आसपास का एरिया मार्केट रहता होगा उस समय में। तो ऐसे में लोग पहुंचते हैं मार्केट के अंदर और कुछ लोग वहां पे शॉपिंग करते हैं, फेस्ट को सेलिब्रेट करते हैं। पर कुछ लोग वहां पे ऐसे भी होते हैं जो कहीं ना कहीं जो ब्रिटिशर्स की जो पॉलिसीज थी, रॉलेट एक्ट था, उसके विरोध में भी वो वहां पे जमा हुए थे। पर इसमें सर अलग क्या है? अलग ये है, 10 तारीख 10 अप्रैल को ही ब्रिटिश गवर्नमेंट ने जनरल और डायर के हाथ में पंजाब की कमान दे दी थी और उन्होंने वहां पे मार्शल लॉ को लागू कर दिया था। मार्शल लॉ वो लॉ होता है जहां पे टेम्पररी टाइम पीरियड के लिए पावर्स जो है वो आर्मी के हाथों में चली जाती है और आर्मी के जनरल थे उस time general Dyer. General Dyer क्या करते हैं, जाते हैं और देखते हैं कि चलो पंजाब में सब सही चल रहा है, सब सही चल रहा है। फिर आगे देखते हैं अरे जलियांवाला बाग के अंदर लोग इकट्ठा हो रहे हैं, ये जरूर हो ना हो हमारा रोलेट एक्ट जो है ना उसका विरोध करने आए हैं। जनरल डायर ऐसा सोचते हैं। अब जनरल डायर का ये मानना था कि अगर अभी हमने इन पे लाठीचार्ज किया, आंसू आंसू गैस के गोले अगर होते होंगे उस टाइम में, अगर वो छोड़े करे, डंडे वगैरह मारे करे, तो ये वापस कल वापस आ जाएंगे, इनको हमेशा के लिए एक सबक सिखाना पड़ेगा। तो जनरल डायर जो होते हैं वो जाते हैं जलियांवाला बाग पहुंचते हैं, वो पूरे उस जलियांवाला बाग को कवर करते हैं, अपनी आर्मी को लेके जाते हैं ऑफ कोर्स, तो उसको कवर करते हैं और गेट के ऊपर खड़े होकर वहां से वो फायरिंग कराना शुरू कर देते, open fire without any notice. उन्होंने किसी टाइप का कोई इंफॉर्मेशन नहीं दिया लोगों को कि आप चले जाइए वगैरह वगैरह, फायर कर देंगे, कुछ नहीं, सीधे ओपन फायर उन्होंने किया। ओपन फायर करते ही उस भीड़ के ऊपर, भीड़ जो है इधर उधर अपरा तपरी में भागने लग जाती है। कुछ लोग जो है वो जलियांवाला बाग के अंदर एक कुआं भी बन रखा था, उसमें कूदना शुरू कर देते हैं। कुछ लोग जो है दीवारें कूदने की कोशिश करते हैं, बहुत सारी नई नई चीजें होती है, पर इन दी एंड उस ओपन फायर के अंदर कई सारे लोग मारे जाते हैं, क्योंकि जलियांवाला बाग से निकलने का कोई रास्ता उन्हें दिख नहीं पाया। और जिस कुएं में वो लोग कूदे थे, तो ऐसा तो है नहीं कि एक ही बंदे को आइडिया आया था, कई सारे बंदे एक साथ कूद गए थे। इसके कारण कई सारे लोग ऐसे भी मारे जाते हैं। आज भी जलियांवाला हत्याकांड जो हुआ है उसके प्रूफ आज इंडिया के अंदर आज भी देखे जा सकते हैं, आप जलियांवाला बाग में पहुंच सकते हैं। तो चलो आंसर में क्या लिखा है उसकी भी बात कर लेते हैं। तो थर्टीन ऑफ अप्रैल की बात की जा, की जा रही है, जलियांवाला बाग इंसिडेंट हुआ था। फिर हम देखते हैं कि क्राउड जो है वहां पे जमा होता है जलियांवाला बाग के ग्राउंड के अंदर। जो गवर्नमेंट है वो ऑपरेसिव मेजर लेता है, क्या लेता है, मार्शल लॉ लागू कर देता है, और जो बैसाखी का त्योहार होता है उसी के दिन ही उन लोगों के ऊपर फायर कर देता है। बैसाखी का त्योहार मनाने के लिए जो लोग थे वो बाहर से आए थे, तो इवन उनको पता भी नहीं था कि ऐसा कुछ मार्शल लॉ यहाँ पंजाब में लग चुका है, यहाँ पे हमें अब नहीं आना चाहिए था, क्योंकि वो लोग तो बाहर के थे, वो लोग तो विलेजर्स थे, गांव के लोग थे वो। अब ऐसे में डायर जो है वहां पहुंचते हैं, ब्लॉक करते हैं, एग्जिट पॉइंट्स को ब्लॉक करते हैं, वहां से ओपन फायर करते हैं, हजारों लोग वहां पे या फिर कई सौ लोग उसमें है मारे जाते हैं। और फिर जब पूछा जाता है कि जनरल क्यों किया आपने ऐसा, तो जनरल का साफ यही आंसर था इनको एक पाठ पढ़ाना था, इनके अंदर एक मोरल इफेक्ट हमें बैठाना था। अब हम चलते हैं साइमन कमीशन के ऊपर। जलियांवाला बाग हो चुका था, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हो चुका था। अब भारतीय जो परिस्थितियां थी वो चेंज होती जा रही थी। पहला चेंज करने का कारण था हमारा इकोनॉमिक डिप्रेशन और दूसरा था टोरी गवर्नमेंट का Simon commission. Simon commission Bharat में इसलिए भेजा जा रहा था ताकि साइमन कमीशन जितनी भी पॉलिटिकल एक्टिविटीज इंडिया में हो रही है उसको कर्ब करने में ब्रिटिश गवर्नमेंट की हेल्प करे। और साथ ही साथ साइमन कमीशन जो है, साइमन कमीशन का हेड था सर जॉन साइमन। अब सर जो जॉन साइमन थे ना, उनको काम था कि वो इंडिया आते, इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन है उसे देखते, समझते और उसमें कोई दिक्कत होती तो ब्रिटिशर्स को बताते कि ये नया नया कर लो, आप इसमें चेंज कर लो। पर अब प्रॉब्लम ये होती है कि साइमन कमीशन जो होता है उसके अंदर एक भी भारतीय नहीं होता है, सारे अंग्रेज होते हैं। तो भारतीय बोलते हैं कि आप हमारे लिए ही काम कर रहे हो, हमारे लिए कॉन्स्टिट्यूशन बना रहे हो और हमसे ही नहीं पूछ रहे कि हमें क्या चाहिए, क्योंकि उस समय तक तो जो इंडियंस थे वो बहुत ज्यादा पढ़ लिख चुके थे, बहुत ज्यादा समझदार हो चुके थे। तो महात्मा गांधी जी और भी कई सारे जो लीडर्स है वो साइमन कमीशन का विरोध करना शुरू कर देते हैं। सर जॉन साइमन जैसे ही इंडिया पहुंचते हैं उनका साइमन गो बैक के नारों से स्वागत किया जाता है, एकदम मतलब बढ़िया वाला कि साइमन निकल, साइमन जी पहली फुर्सत में निकलो अब यहाँ से। तो ऐसा कुछ उनके टाइम पीरियड में किया जाता है। 1928 की बात है, साइमन आते हैं, गो बैक साइमन नारे लगाए जाते हैं। अब साइमन कमीशन का जो विरोध है ऐसा नहीं है कि सिर्फ कांग्रेस में किया था, सभी पार्टीज ने साइमन कमीशन का विरोध किया था। मुस्लिम लीग जो है उसने भी उसका लाइक जो भी है प्रदर्शन वगैरह में भाग भाग लिया होगा, उसमें पार्टिसिपेट किया होगा। तो ऐसे में जब माहौल गरमाने लगता है तो लॉर्ड इरविन उस टाइम होते हैं, लॉर्ड वायसरॉय होते हैं, लॉर्ड इरविन। अब लॉर्ड इरविन बोलते हैं कि देखो ये जो इंडियंस है ना ये बड़े ही भोले हैं, तो क्यों ना इनके भोलेपन का फायदा उठाया जाए। तो अक्टूबर 1929 के अंदर वो एक हमें ऑफर देते हैं कि चलो इंडियंस एक काम करते हैं कि आपको साइमन नहीं चाहिए, साइमन चलो जाने दो साइमन को, एक काम करते हैं हम आपको डोमिनियन स्टेटस दे देते हैं, ठीक है। डोमिनियन स्टेटस का मतलब ये था कि आप हमारे डोमिनियन रहोगे हमेशा, मतलब आप जो है वो हमेशा हमारा नीचे रहोगे, पर आप जो है आप अपने तरीके से काम कर सकते हो, ठीक है ना, वो आपको आजादी, आप अपने तरीके से काम करो, पर जो हायर अथॉरिटी रहेगी ना वो हमारी ही रहेगी। तो ऐसे में अब बात आती है, इंडियंस दिमाग लगाते हैं कि यार हमारे ऊपर तो यही रहेंगे, मतलब इन दी एंड पावर तो इन लोगों की ही थी ना। तो वो लोग सोचते हैं कि यार फायदा क्या है, फायदा तो इसमें कुछ भी नहीं है। साथ ही लॉर्ड इरविन बोलते हैं कि हाँ हम आपको डोमिनेंट स्टेटस दे देंगे, पर उन्होंने कोई तारीख, कोई समय, कैसे आएगा डोमिनेंट स्टेटस, कुछ भी नहीं बताया। उन्होंने डायरेक्ट ये कह दिया कि डोमिनेंट स्टेटस दे देंगे और डोमिनेंट स्टेटस देने के लिए हम आपको एक कॉन्स्टिट्यूशन भी प्रोवाइड करेंगे और यह जो कॉन्स्टिट्यूशन आपको हम प्रोवाइड करने जा रहे हैं उसका डिस्कशन हम करेंगे राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में। मतलब एक राउंड टेबल बिठाएंगे, ठीक है, जैसे रेस्टोरेंट्स में बिठाई जाती है, वहां पे हम सब इकट्ठे होंगे, वहां जाके बात बात करेंगे, फिर समझेंगे कि देखो क्या बनाना चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशन कैसा बनाना चाहिए या कैसा नहीं बनाना चाहिए।
तो उसके बाद हमारे इंडियंस जो है ना वो बहुत ज्यादा नाराज हो जाते हैं। वो बोलते हैं कि अगर हमारा ही लॉ है और आप कह रहे हो कि पहली बात तो हमें बनाने नहीं दोगे, ठीक है, आप ऑफर भी डोमिनेंट स्टेटस का दे रहे हो जिसका खुद का नहीं पता कि वो कब बनेगा, कॉन्स्टिट्यूशन भी ऐसा बनाने वाले हो जिसमें हमारा इन्वॉल्वमेंट नहीं होगा और बात कर रहे हो आप हमारे बेनिफिट की। तो ऐसे में लोग कहते हैं कि हमें ऐसा नहीं चाहिए। उसके बाद भी कई सारी इवेंट्स होते हैं, स्वराज की प्रतिज्ञाएं वगैरह ली जाती है, 1930 में लाहौर कांग्रेस होती है, तो वो वाली बातें अलग हैं, ठीक है। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन है, वो हमसे पूछ रहा है कि भारत माता के अंदर और जर्मेनिया के अंदर क्या डिफरेंस है। जर्मेनिया कौन है? तो चैप्टर वन के अंदर हमें जर्मेनिया देखने को मिल चुकी थी। जर्मेनिया जो है, जैसा इसका नाम है वैसा ही इसका काम है। ये सिंबल है जर्मनी का। बनाया किसने है इसको? तो इसको पेंट किया है फिलिप वेल्ट ने। कब किया था? 1848 के अंदर उन्होंने इसे पेंट किया था। अब इनकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या है कि इनके हाथों में एक तलवार है, एक हैंड में इनके क्या है, झंडा है, ठीक है, एक हाथ में तलवार है, एक हाथ में झंडा है। करना क्या चाहते हो बहन, समझ नहीं पा रहे। Germania is wearing a crown, उन्होंने एक ओक लीव्स का, ओक एक ट्री होता है, ठीक है, उसके पत्तों का उन्होंने अपना वो पहन रखा है, क्या कहते हैं, राजमुकुट। As the German oak stand for the heroism, क्योंकि उन लोगों के लिए जो ओक है ना वो हीरोइज्म का मतलब एक ना हीरो हीरो तो उसका प्रतीक है। फिर हम आगे बढ़ते हैं, भारत माता की बात करते हैं। हमारी प्यारी भारत माता रिप्रेजेंट करती है हमारे इंडिया को, वो हमारे सिंबल है। इसको पेंट किया था हमारे अविंद्रनाथ टैगोर ने 1905 के अंदर। जो भारत माता है वो स्टैंड करती है त्रिशूल के साथ, जो बताता है पावर को। उनके साथ में एक लायन है जो बताता है लाइक एक डोमिनेंस को। उनके हाथ में एक, उनके पास में एक एलिफेंट है। एलिफेंट बताता है कि लाइक हम बहुत ज्यादा वेल्दी, लाइक बहुत ज्यादा बिग है, हमारे पास बहुत ज्यादा पावर है, symbols of powers and authority. तो ये चीजें हमें देखने को मिलती है जब हम भारत माता के पोर्ट्रेट को देखते हैं। अब हमारे इस पूरे के पूरे NCERT सॉल्यूशन में सबसे छोटा क्वेश्चन आ गया है हमारे सामने, list all the different social groups which joined the non-cooperation movement of 1921, then choose any three and write about their hopes and struggle to show why they joined the movement. 1921 के अंदर नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हुआ था। उस नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के अंदर हमें कौन-कौन से सोशल ग्रुप्स देखने को मिले थे उसके बारे में पूछ रहा है। साथ ही साथ ये पूछ रहा है कि उनकी होप्स क्या थी, क्या इच्छा, इच्छा क्या थी, इच्छा क्या, मंजे मंजे क्या है, <laughs> मतलब क्या चाहिए था, क्यों किया। ऐसे थोड़ी कोई मजे आ रहे थे कि घर बैठे बैठे बोर हो रहे हैं यार, एक काम करते हैं, नेशनल मूवमेंट चल रहा है, ज्वाइन कर लेते, ऐसा थोड़ी था कुछ। <laughs> भाई कुछ कारण रहा होगा, कुछ प्रॉब्लम रही होगी ना, तो बस उन प्रॉब्लम्स के बारे में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि देखते हैं कि सोशल ग्रुप्स है ना कई सारे थे, तो एक एक करके हम सभी सोशल ग्रुप्स के बारे में पढ़ते हैं जिन्होंने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के अंदर पार्टिसिपेट किया था। सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं मिडिल क्लास की। अब मिडिल क्लास, ठीक है, जैसे होते कुछ लोग थर्ड क्लास, तो हम बात कर रहे हैं अभी मिडिल क्लास के बारे में। मिडिल क्लास वो क्लास है जो ना इतनी अमीर हो सकी है कि वो अपर क्लास बन जाए, वो और ना ही वो इतनी गरीब हो है चुकी है कि वो लोअर क्लास में आ जाए। तो मिडिल क्लास है ना बीच में लटक रही है। अब मिडिल क्लास जो है हमें देखने को मिलती है शहरों के अंदर। मिडिल क्लास शहरों में ही देखने को मिलती है क्योंकि मिडिल क्लास में जो लोग आते हैं उसके अंदर टीचर, स्टूडेंट, लॉयर्स, डॉक्टर्स, ये सभी लोग हमें देखने को मिलते हैं हमारी मिडिल क्लास के अंदर। अब यह सारे के सारे जो लोग हैं, जरूरी नहीं है कि उन सभी लोगों को प्रॉब्लम हुई होगी, कुछ लोग थे और वो कुछ लोगों की प्रॉब्लम क्या थी कि ब्रिटिश रूल जो है ना वो समझ चुके थे कि आखिर ब्रिटिश रूल है क्या। उसके अंदर लाइक ब्रिटिश रूल जो है, अगर हम खुद ब्रिटेन जाते हैं उस टाइम पीरियड में 1921 के टाइम पे, तो वहां पे हमें राइट्स देखने को मिलते हैं, मतलब बहुत सारी नई नई चीजें देखने को हमें वहां पे मिल जाती जो कि इंडिया में नहीं थी। तो ऐसे में पढ़े लिखे लोगों ने इस फर्क को समझ लिया था कि हमें इंडिपेंडेंस चाहिए, हमें आजादी चाहिए, क्योंकि ब्रिटिश जो कर रहा है वो गलत है। अब ऐसा करने के लिए उन्होंने कुछ एक्टिविटीज भी करी होगी। तो वो लोग जैसे कि स्टूडेंट्स थे तो स्टूडेंट्स ने स्कूल छोड़ना शुरू कर दिया, कॉलेजेस को छोड़ना शुरू कर दिया, हेड मास्टर और टीचर ने रिजाइन मारना शुरू कर दिया कि हमें आपकी सरकारी नौकरी नहीं चाहिए। अगर अभी हो जाए तो कोई ना दे रिजाइन, अभी की बात बता रहा हूँ, प्रेजेंट में हेड मास्टर और ऐसी अगर जॉब लग जाए ना टीचर की तो कोई छोड़ने वाला नहीं है। And lawyers gave up their legal practices, और लॉयर्स ने भी अपना जो प्रैक्टिसेस था वो करना बंद कर दिया। फिर बात आती है कि उस टाइम पीरियड में नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जब चल रहा था तो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट की एक शर्त यह भी थी कि हम लोगों को काउंसिल इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करना है, जो कि हमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 के अंदर दिया गया है। तो ऐसे में सारी कांग्रेस तो बोल देती है, कई सारी पार्टीज भी एग्री हो जाती है कि हाँ ठीक है ठीक है, नहीं नहीं करेंगे पार्टिसिपेट, अभी तो मूवमेंट चला ना, मूवमेंट चला लेते हैं। पर एक पार्टी होती है जिसका नाम था जस्टिस पार्टी। जस्टिस पार्टी जो है वो मद्रास प्रोविंस के अंदर हमें देखने को मिलती है। मद्रास प्रोविंस की ये पार्टी जो होती है वो काउंसिल इलेक्शन को फाइट करती है। क्यों करती है, उसका एक कारण होता है क्योंकि जो जस्टिस पार्टी है वो जो है वो चाहती थी कि हमें है ना सोसाइटी के अंदर एक इक्वल स्टेटस चाहिए, और यह जो इक्वल स्टेटस है वो बिना काउंसिल इलेक्शन को लड़े हमारे पास नहीं आ सकता है, क्योंकि जो ब्राह्मण्स है ना वो हमें कभी भी ऊपर नहीं आने देंगे। अब प्रॉब्लम उन लोगों की थी तो उन लोगों को अच्छे तरीके से पता होगा, इसमें कोई रिव्यू कमेंट करने की जरूरत नहीं है। प्रॉब्लम उनकी थी, वो जानते हैं कि उन्हें क्या इसका सॉल्यूशन चाहिए था। कुछ लोग होते हैं कि देश के बारे में बात करने लग जाते हैं कि सर गद्दार थे देश का, लाइक देश के इतना बड़ा मूवमेंट चला और उसके बावजूद ये लोग पार्टिसिपेट नहीं कर रहे थे। गद्दार जैसा शब्द बच्चों बहुत भारी होता है, किसी को ऐसे डायरेक्ट नहीं बोलते। उन लोगों ने किया, उन लोगों की खुद की कोई प्रॉब्लम होगी, ठीक है, तो अपन किसी को जज नहीं कर सकते। उन्होंने किया है वो उनकी चॉइस ऑफ लाइफ है, ठीक है। हमें हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि आपके पास चॉइस ऑफ लाइफ है, आपको जो करना है करो, ठीक है, पर किसी दूसरे को प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। फिर हम बात करते हैं स्वदेशी की। जो सिटी साइड चल रहा था ना, सिटी साइड के अंदर क्या कर रहे थे हम कि और इंडियन टेक्सटाइल को हम बहुत ज्यादा प्रमोट कर रहे थे। जो फॉरेन गुड्स होते थे, फॉरेन टेक्सटाइल होता था, उनका तो एकदम बढ़िया एकदम वो बनाते थे, होली बनाते थे उसकी, और उसका एकदम ये ढेर लगा के उसमें आग लगा दिया करते थे, ताकि हमें पता पड़े कि हमें आपका ये गुड्स वगैरह अब नहीं चाहिए। जो लीकर्स की शॉप थी उनके ऊपर हम पिकेट करना शुरू कर देते थे, और साथ ही साथ हम और भी कई सारे नई नई मेथड्स यूज किया करते थे ताकि ज्यादा से ज्यादा इन ब्रिटिशर्स को परेशानी हो सके। अब बात करते हैं इंडस्ट्रीज के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ता है। तो देखो अब इंडस्ट्रीज में हमें देखने को मिलते हैं ट्रेडर्स, तो इंडस्ट्रियलिस्ट। तो अब इन लोगों ने करना शुरू कर दिया था कि हम एक काम करते हैं कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट तो चल रहा है, अब ऐसे में बाहर के जो गुड्स है वो कोई खरीदने वाला नहीं है, तो हम इंडियन जो टेक्सटाइल है, इंडियन जो गुड्स है ना, उन्हें सपोर्ट करते हैं और बाहर के जितने भी गुड्स वगैरह आ रहे हैं ना, हम उन्हें बॉयकॉट करते हैं, हम उन्हें फाइनेंस ही नहीं करते हैं। तो इससे होता क्या है, इंडियन गुड्स को एक अच्छी डिमांड देखने को मिलती है उनकी, साथ ही साथ उनका प्रोडक्शन बढ़ाया जाता है, एक अच्छा उनको प्रॉफिट होता है। इंडियन टेक्सटाइल जो मिल्स होती है, जो हैंडलूम्स होते हैं, उनको बहुत अच्छा फायदा हमें देखने को मिलता है। तो ऐसे में हम आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते बढ़ते हम पहुंचते हैं कि कंट्री साइड, मतलब अब हम गाँवों की ओर चलते हैं। गाँवों की ओर जब हम जा रहे हैं तो दो बातों का हमें अच्छे से ध्यान रखना है कि पहली बात तो यही है कि हम पहले तो किसानों के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद हम आ, उसके बाद हम ट्राइबल्स के बारे में पढ़ेंगे। अवध का एक कैंपेन है, एक केस स्टडी है, ठीक है, बाबा रामचंद्र की, और उसके बाद फिर अल्लूरी सीताराम जी का हमारा ट्राइबल मूवमेंट है, वो हम देखेंगे। तो इसके अंदर बेसिकली गांव का यही बताया गया है। यहाँ पे अवध के बारे में थोड़ा सा डिटेल दिया गया है कि अवध का क्या सिनारियो था। तो चलो गांव की तरफ चलते हैं। गांव के अंदर हमें देखने को मिलते हैं किसान भाई। किसान भाइयों की सबसे बड़ी प्रॉब्लम अंग्रेज नहीं थे, उनकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम थे तालुकदार, लैंडलॉर्ड्स, ये लोग। अब ऐसा क्यों? क्योंकि ये देखा जाता था कि तालुकदार, लैंडलॉर्ड्स जो होते थे वो बहुत सारा इनसे पैसा लिया करते थे और पैसा किसी को देना पसंद है नहीं। जैसे जैसे हम देख पा रहे थे कि हमारे मूवमेंट जो है आगे बढ़ रहे हैं, हम देख रहे थे कि उसमें जो पार्टिसिपेट करने वाले लोग हैं उनकी प्रॉब्लम्स भी अलग अलग हैं। इन किसानों की प्रॉब्लम ये थी कि ये जो लैंडलॉर्ड है, ये जो आ, हमारे तालुकदार है ना, ये बहुत ज्यादा हमसे पैसों की डिमांड करते हैं। चलो ठीक है, एक हो गई पैसों की डिमांड। एक था ये था कि इन लोगों के साथ, मतलब जो स्मॉल टेनेंट्स होते थे, मतलब छोटे किसान होते थे, वो क्या करते थे, जमीन किराए पे लिया करते थे, उस पर खेती किया करते थे और उसके बाद में जमीन उनको वापस दे दिया करते थे, ठीक है। पर अब होता क्या था ना कि जो ये लैंडलॉर्ड तालुकदार होते थे वो उनका टेन्योर जो है वो फिक्स नहीं करते थे। उनको लगता था कि अब इनको यहाँ से उठा के बाहर फेंक देना चाहिए, तो उनको वहां से उठा के बाहर फेंक दिया जाता था। तो टेन्योर जो था वो सिक्योर नहीं था। ऐसे में इन दो प्रॉब्लम्स को ध्यान में रखते हुए हमारे सामने आते हैं अवध के बाबा रामचंद्र। बाबा रामचंद्र जो जो थे वो उस टाइम में फॉरेन रिटर्न थे, मतलब वो फिजी जाकर आए थे एज एन इंट्रूडर लेबर। वहां पे उन्होंने क्या किया, वहां पे उन्होंने मजदूरी करी और साथ ही साथ उसके बाद वो इंडिया वापस आते हैं। इंडिया के अंदर, अवध के अंदर जाके वो मूवमेंट खड़ा कर देते हैं। अब वाई रूरल पीपल पार्टिसिपेटेड, तो अब जैसे जैसे लोग मूवमेंट देख रहे थे तो वैसे वैसे उसमें वो पार्टिसिपेट भी करते जा रहे थे। तो कारण हमें मिल चुके हैं कि पहली बात तो उनको ब्रिटिशर्स के साथ साथ तालुकदार और लैंडलॉर्ड को भी सबक सिखाना था, साथ ही साथ उन्हें है ना एक जो एक है ना बेसिक जो सिनारियो उस टाइम सिचुएशन बन रही थी उसको उन्हें चेंज करना था। उसके लिए वो क्या करते थे, उसके लिए वो तालुकदार और लैंडलॉर्ड को बायकॉट करते थे, उन्हें उनका एक है ना सामाजिक बहिष्कार किया जाता था, मतलब पूरी सोसाइटी के अंदर उन्हें सर्विसेज नहीं दी जाती थी, नाई धोबी उनके बंद कर दिए जाते थे, ठीक है। कई सारे नाई धोबी बंद जो है वो इंडिया के अंदर ऑर्गेनाइज कराए गए हैं तालुकदार और लैंडलॉर्ड्स के लिए, ठीक है, ताकि ज्यादा से ज्यादा इन लोगों को कंट्रोल किया जा सके। साथ ही साथ जो एक टेन्योर वाली प्रॉब्लम थी वो मैंने बता दिया था, क्योंकि सिक्योरिटी लोगों को देखने को नहीं मिल रही थी। अब लोगों की प्रॉब्लम तो ये थी, अब लोगों की डिमांड क्या थी? तो लोगों की डिमांड थी कि हमारे जो ये रेवेन्यूज है, पैसा जो है ना, इसको कम कर दो। दूसरा ये है कि हमारे को जो ये बेगार है ना, बेगार को अबॉलिश कर दो। तीसरा ये है कि हमारा जो टेन्योर है ना, उसको भी आप फिक्स कर दो। अब यह सारी डिमांड देखी जाती है। साथ ही साथ उस समय यह अफवाह भी फैल रही थी कि लोग डिमांड कर रहे हैं कि हमें जो लैंड है ना, उसको भी वापस रीडिस्ट्रीब्यूट करना चाहिए। अब लोगों के पास कुछ तरीके थे जिससे वो प्रोटेस्ट को आगे बढ़ाते जा रहे थे। एक तो तरीका था कि हम नाई धोबी उनके बंद कर देते थे, मतलब सामाजिक बहिष्कार किया जाता था, सोसाइटी में उन्हें सर्विसेज देने को रोक दिया जाता था, जो भी ताल्लुकदार या लैंडलॉर्ड बहुत ज्यादा ऑपरेसिव होते थे। तो ऐसे में फिर जब हम आगे बढ़ते हैं, आगे हम बात करते हैं बार्बर्स की, चॉपर्स की, वॉशरमैन की, ये सारे लोग जो है वो प्रॉब्लम खड़ी कर देते हैं। फिर हम आगे बढ़ते हैं, फिर अवध किसान आंदोलन को आगे बढ़ता हुआ देखते हुए जवाहरलाल नेहरू खुद आते हैं, अवध पहुँचते हैं। वो देखते हैं कि अरे अवध वाले लोग तो बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं, तो वो अवध वाले लोगों का पूरा एकदम ब्यौरा लेते हैं, जगह जगह घूमते हैं और एक अवध किसान सभा को एस्टेब्लिश करते हैं। इस अवध किसान सभा को एस्टेब्लिश करते ही महात्मा गांधी जी जो थे ना, वो एक एक इंटेलेक्चुअलिटी देखते हैं कि हाँ ये लोग अभी तक वायलेंस नहीं कर रहे हैं, ये लोग एकदम बढ़िया कर रहे हैं, एकदम सही चल रहे हैं, अभी तक नॉन वायलेंस के साथ आगे बढ़ते जा रहे हैं, सामाजिक बहिष्कार कर रहे हैं ना, किसी को प्रॉब्लम थोड़ी दे रहे हैं। तो आइडियोलॉजी जो थी महात्मा गांधी जी की सत्याग्रह की, वो ये लोग फॉलो करते जा रहे थे। फिर हम ये देखते हैं कि जैसे ही जवाहरलाल नेहरू आते हैं, अवध किसान सभा को एस्टेब्लिश करते हैं, तो कुछ महीनों के अंदर ही 300 इसकी ब्रांचेस को खोल दिया जाता है। पर देखो बच्चों, धीरे धीरे अब है ना एंडिंग तक पहुँचते हैं कि आखिर इस अवध किसान आंदोलन जो भी था उसका एंड कैसे हुआ। तो अब धीरे धीरे जो लोग थे ना, वो ये समझ रहे थे कि हमें अब है ना, लाइक जवाहरलाल नेहरू सपोर्ट कर रहे हैं, हमें पॉलिटिकल पार्टी सपोर्ट कर रही है, पैसा है, इतनी ब्रांचेस है, इतने मैन पावर है, तो अब हम एक काम करते हैं, हम क्यों ना अब अटैक करना शुरू कर देते हैं, हमें इंस्टेंट जो है वो एकदम सॉल्यूशन चाहिए। तो अब वो लोग क्या करते हैं, जो ताल्लुकदार होते हैं उनके घरों पे अटैक करना शुरू कर देते हैं, मारपीट शुरू कर देते हैं, जो शॉप्स होते हैं, मार्केट होते हैं, उन्हें लूटना शुरू कर देते हैं, जो ग्रेन्स का होर्डिंग्स होते हैं उनको लूटना शुरू कर देते हैं। तो ऐसे में महात्मा गांधी जी कहते हैं कि यह तो गलत है, आप जो लोग हो वो कांग्रेस के आइडियोलॉजी को साथ नहीं रख रहे हो, हमारा मानना है कि हमें सत्याग्रह को फॉलो करना चाहिए और आप सत्याग्रह को फॉलो नहीं कर रहे हैं। अब हम बात कर लेते हैं ट्राइबल पीपल की, मतलब अब हम चलते हैं जंगलों में। जंगलों के अंदर जो समस्या थी ना, वो पूरे इंडिया में एक जैसी थी। समस्या ये थी कि ब्रिटिशर्स ने क्या किया था कि जितने भी जंगल थे ना उनको रिजर्व बना दिया था। ठीक है, क्यों बना दिया था? क्योंकि उन्हें वहाँ से रिसोर्सेज चाहिए थे, वो चाहते थे कि रिसोर्सेज सिर्फ और सिर्फ हमारे पास आए, जो वहाँ के लोग हैं ना वो रिसोर्सेज का फायदा ना उठाए। तो वो उनको रिजर्व कर देते हैं सारे के सारे फॉरेस्ट लैंड को, और वहाँ पे रिजर्व करने के बाद वो कह देते हैं कोई अंदर जाएगा नहीं, कोई अंदर नहीं जाएगा। तो वहाँ के जो लोग वहाँ पे रह रहे हैं, इतने सालों से खा रहे हैं पी रहे हैं, वहीं उनका निवास स्थान है, वहीं पे रहते हैं, उनका जो होम का जो एड्रेस है वहीं पे वो जोमेटो से ऑर्डर करते हैं, तो वो सब कुछ वो वहीं था उन लोगों का। तो अब ऐसे में उन लोगों को लगा कि यार ये तो गलत बात है, हम लोग इतने सालों से रह रहे हैं, हम लोगों को यूं उठा के बाहर फेंक दिया, और अब हमें हमारे ट्रेडिशनल जो राइट्स रहे हैं, हमें हमारे जो पुरखों से ट्रेडिशन जो मिले उनको भी ये लोग फॉलो करने नहीं दे रहे हैं। तो ऐसे में कई सारी प्रॉब्लम जो है वो ट्राइबल पीपल्स के पास में हमें देखने को मिलती है। अब ऐसे में उनके ट्रेडिशनल राइट्स तो एज वेल एज थे ही, और उनका जो एक जीवन के लिए जो लाइवलीहुड था ना वो भी अब दिक्कत में आ गया था, क्योंकि वो पैसा जो है ना वो कैसा कमाते थे, वो कमाते थे जो जंगलों से जो रिसोर्सेस जो थे वो लेकर आते थे और उनको मार्केट में वो बेचते थे, ऐसे उन्हें पैसा मिलता था। पर अब रिजर्व फॉरेस्ट होने के कारण वो ऐसा नहीं कर सकते थे, अपने पशुओं को वहां पे चराने के लिए नहीं लेके जा सकते थे, साथ ही साथ अपने जो ट्रेडिशनल राइट्स हैं, जो ट्रेडिशनल अपने कल्चर है उसको भी वहां पे फॉलो नहीं कर सकते थे। साथ ही साथ जो ब्रिटिशर्स जो थे ना वो थे बड़े ही अकलवान, उन्हें ये लगता था कि एक काम करते हैं, ये तो वैसे भी ट्राइबल है, ये तो वैसे भी आदिवासी लोग हैं, एक काम करते हैं इनसे हम अपना काम भी निकलवा लेते हैं। तो आसपास में जो भी रोड वोड बनाने का काम चलता था वहां पे इन लोगों को लेके जाया जाता था और वहां पे इन लोगों से बेगार कराई जाती थी। बेगार का मतलब ये होता था कि फ्री में काम करवा लो, पैसा तो देना है नहीं। तो ये सारी चीजें उन लोगों के साथ करवाई जाती थी। Preventing people from entering the forest, अब ये सारी स्टोरी हम देख चुके हैं हिल पीपल। अब बात कर लेते हैं कि वहां पे आ, होता क्या है, ठीक है ना। Hill people engage and not only the livelihood affected. तो कहीं ना कहीं रिपीटेड स्टोरी बार बार यहीं पे घूमती जा रही है, पर आप इतनी स्टोरी समझ लो। इसके बाद है ना हम बात करते हैं एक हील की। उस हील का नाम था, हील का नाम भी यहाँ पे मिसिंग है। बेसिकली हम देखते हैं कि वहां पे एक अल्लूरी सीताराम राजू करके व्यक्ति विशेष होते हैं, गुडेम हिल्स के रहने वाले होते हैं। अब गुडेम हिल्स में वहां देखते हैं कि वहां पे उन लोगों को सोल्यूशन चाहिए। प्रॉब्लम इतनी सारी ब्रिटिशर्स ने कर दी, अब सोल्यूशन लाना पड़ेगा। तो अल्लूरी सीताराम जी कहते हैं कि एक काम करते हैं कि कुछ ना कुछ अलग करते हैं। तो यह जो लोग थे ना जो हिल्स पे रहते हैं वो मिलिटेंट वॉर एक्टिविटीज के अंदर बहुत ज्यादा परफेक्ट थे। तो वो कहते हैं कि हम मिलिटेंट गोरिल्ला वॉरफेयर करते हैं जिसके थ्रू हम इनको लूटेंगे और वापस जंगलों में भाग जाएंगे, ठीक है। तो यह वाला जो एक्टिविटीज जो होती है वो अल्लूरी सीताराम राजू के नेतृत्व में वहां पे करना शुरू कर देते हैं लोग। या फिर हम ये कहें कि अल्लूरी सीताराम राजू के अलावा भी जो आसपास के एरिया होते हैं वहां पे लोग ऐसी ही एक्टिविटीज करते हैं। अब लोग ऐसी एक्टिविटीज करते जाते हैं, करते जाते हैं, करते जाते हैं और धीरे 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 अब वो वहां पे उस पूरे के पूरे सिस्टम को उखाड़ फेंकने की तैयारी कर लेते हैं। पर महात्मा गांधी जी की जो विचारधारा थी उसे अल्लूरी सीताराम राजू फॉलो जरूर करते थे पर मानते नहीं थे। तो वो कहते थे कि हाँ महात्मा गांधी जी ने बोला खादी पहनना है, पहन पहन लेंगे। महात्मा गांधी जी ने कहा कि लाइक लीकर वगैरह शॉप्स वगैरह कंज्यूम वगैरह नहीं करना, उनके ऊपर अपन को बंद करना है, वो भी कर देंगे। पर महात्मा गांधी जी कहते हैं अहिंसा करनी है, अहिंसा करनी है मतलब <laughs> मतलब हम लोगों को वायलेंस का साथ नहीं देना है, वो हमसे नहीं होने वाला, हमें तो अहिंसा करनी ही करनी पड़ती होगी। फिर अब हम बात कर लेते हैं प्लांटेशन वर्कर्स की। अब हम बात करते हैं प्लांटेशन वर्कर के साथ क्या समस्या थी। प्लांटेशन वर्कर के लिए एक इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट आता है 1859 का। इस इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट के तहत यह बात की गई थी कि जो हमारे प्लांटेशन वर्कर्स है ना वो बिना परमिशन के बाहर नहीं जा सकते हैं प्लांटेशन फील्ड के, और अगर उन्हें जाना होगा तो उन्हें परमिशन लेना होगा। पर यह जो परमिशन है वो भी बहुत ही ज्यादा रेयर उन्हें दी जाती थी। अब जैसे ही नॉन कॉपरेशन मूवमेंट शुरू होता है तो वैसे ही यह प्लांटेशन वर्कर समझते हैं कि अब अंग्रेज अंग्रेज जैसा कुछ भी नहीं, अब तो स्वराज आने वाला है, ये लोग अब निकलने वाले हैं और अब है ना हमें ऐसे किसी एक्ट को मानने की जरूरत नहीं है, हम बिना परमिशन के भी फ्रीली जो है वो हमारे प्लांटेशन फील्ड के बाहर हम जा सकते हैं। तो लोग ऐसा ही करना शुरू कर देते हैं, कई सारी एक्टिविटीज को वो करते हैं, साथ ही साथ है ना अब वो जो अथॉरिटी थी उसको डिनाई करना शुरू कर देते हैं। अब धीरे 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 लोग ऐसा करते हैं करते हैं करते हैं, प्लांटेशन फील्ड से बाहर निकलते हैं। अब प्लांटेशन फील्ड के तो बाहर निकल जाते हैं फ्रीली, वो निकलना घूमना वूमना शुरू कर देते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि उन्हें ये लगने लगता है कि हम जैसे ही गांव पहुंचेंगे तो गांव में है ना महात्मा गांधी जी का स्वराज के कारण वहां पे हम लोगों को जमीनें मिल जाएगी, अच्छा खासा हमारा वही गांव में सेटल हो जाएगा, हमें काम करने की जरूरत नहीं है। तो अच्छी बात है, चलो पहुंचते हैं, वो लोग निकल जाते हैं गांव तक जाने के लिए। पर दिक्कत ये आती है ना बच्चों, निकल तो जाते हैं गांव के लिए, पर रास्ते में वो ये भूल गए कि रेलवे की और जो लाइक जो भी है चीजें उनकी भी स्ट्राइक चल रही थी। तो अब स्ट्राइक के कारण वो कभी भी अपने गंतव्य स्थान अपने गांव तक पहुंच नहीं पाते। पुलिस वहां जरूर पहुंच जाती, पुलिस वहां पे उनकी बड़ी एकदम पिटाई विटाई करके उनको वापस प्लांटेशन फील्ड्स के अंदर ही डाल देती है। ठीक है, फिर हम बात करते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की। Discuss the salt march to make clear why it is an effective symbol of resistance against colonialism. पूछा जा रहा है कि आखिर सॉल्ट मार्च में ही ऐसा क्या खास था कि महात्मा गांधी जी ने इस सॉल्ट मार्च को ही एक इफेक्टिव सिंबल समझा अंग्रेजों के विरोध के लिए। ठीक है, पूछा तो यही गया है, अब इसका आंसर भी कुछ ऐसा ही होगा। तो देखो महात्मा गांधी जी ने सॉल्ट को क्यों चुना, तो सॉल्ट को चुनने के कारण यह थे कि it was the first time the Indian leaders decided to violate law. क्योंकि सॉल्ट एक ऐसी चीज थी, सॉल्ट मार्च एक ऐसा इंसिडेंट था जिसमें महात्मा गांधी जी ने क्या किया कि नमक कानून को तोड़ा। कैसे तोड़ा? वो वहां साबरमती से निकले, डांडी पहुंचे, डांडी पहुंच के नमक का जो पानी था उसको गर्म किया, गर्म करके नमक बना दिया। नमक कानून उन्होंने बना के बोल दिया कि मेरे ने नमक कानून तोड़ दिया। नमक कानून ये कहता था कि ब्रिटिश इंस्टीट्यूशन के अलावा, ब्रिटिश फैक्ट्रीज के अलावा कोई नमक बना ही नहीं सकता। महात्मा गांधी जी ने बना दिया, नमक कानून टूट गया। तो अब ऐसे में शुरुआत हो जाती है पूरे के पूरे नमक आंदोलन की। नमक आंदोलन ये सब जो था ना अपना सॉल्ट मार्च थी जो ये खत्म हो जाती है, उसके बाद सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट शुरू हो जाता है। तो अब बात है कि ऐसा क्यों? तो ऐसे में सॉल्ट मार्च जो था वो हमें बताता है कि यह पहली बार था कि जब अब इंडियन जो लोग थे ना, इंडियन लीडर्स जो थे वो वायलेट कर रहे थे लोग को। अभी तक तो हमने कॉपरेट करने से, मानने से मना किया था, अब हम मानते तो हैं ही नहीं, साथ ही साथ हम, हम कानूनों को तोड़ेंगे भी। People were now asked on not only to refuse cooperation but the with the British but also to break the colonial laws. ठीक है, हमें कानूनों को तोड़ना ही तोड़ना है। साथ ही साथ thousand of Indians in different parts, अब जब भी सुनते हैं लोग कि हमें कानून तोड़ना है, कानून तोड़ना है, तो लोगों को मजा आ जाता है, क्योंकि हमें चाहिए था एंटरटेनमेंट, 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 और हमें मिल जाता है एंटरटेनमेंट। हम लोग नम, नमक कानून को तोड़ना शुरू कर देते हैं पूरे इंडिया के अंदर। इसके लिए मूवमेंट चलाए जाते हैं, लोग फैक्ट्रीज के बाहर खड़े हो जाते हैं, डेमोन्स्ट्रेट करते हैं, नमक तोड़ के उन्हें बता, नमक कानून उन्हें तोड़ के बताते हैं। जैसे जैसे मूवमेंट आगे बढ़ता है, फॉरेन क्लोथ्स को भी पिकेट किया जाता है, रॉयल बॉयकॉट किया जाता है, जितनी भी बेसिक उस टाइम में की जो सिचुएशन चल रही थी उसको देखते हुए वहां पे रिजाइन भी किया जाता है। लोग बहुत सारी नई नई एक्टिविटीज को कर रहे थे, पर अभी भी है ना कहीं ना कहीं इस मूवमेंट में कमी थी। वो कमी ये थी कि अभी तक हमने यह नहीं जाना था कि इसका इफेक्ट क्या पड़ने वाला है। तो लोगों को यह तो समझ में आ गया था कि हमें कानूनों को तोड़ना है, ठीक है, पर कई जगह पे ऐसा भी देखा गया था कि लोग जो है वो थोड़े थोड़े वायलेंट भी हो रहे थे, थोड़े दूसरे ही तरीके के कानून भी तोड़ रहे थे, ठीक है। उसको अब हम हटाते हैं और उसकी जगह हम इसको लाते हैं कि अब हम आगे टॉपिक पे क्या बढ़ रहे हैं। तो लोग जो है रेवेन्यू को देना मना कर देते हैं, चौकीदारी टैक्सेस को देने से मना कर देते हैं, साथ ही साथ जो फॉरेस्ट पीपल होते हैं, मतलब फॉरेस्ट में रहने वाले लोग होते हैं, वो फॉरेस्ट लॉज को भी तोड़ना शुरू कर देते हैं कि हमें ऐसा कोई भी फॉरेस्ट लॉ नहीं चाहिए, हमें तो सिर्फ और सिर्फ आजादी चाहिए। और महात्मा गांधी जी ने बोला कि कानून तोड़ने हैं तो हम तो कानून तोड़ेंगे ही। वरीड बाय द डेवलपमेंट, अब जो ब्रिटिश ब्रिटिशर्स होते हैं वो डरने शुरू हो जाते हैं। डरते ही जब भी उनको डर लगता है वो करते हैं रिप्रेसिव एक्टिविटीज। वो क्या करते हैं, रिप्रेशन का एक दौर चालू करते हैं, लोगों को प्रेशराइज करते हैं कि आप ऐसा नहीं करोगे, पर ऐसा नहीं करोगे, आप किसी को भी अगर ऐसा कहोगे कि आपको ऐसा नहीं करना है तो वो और भी ज्यादा गुस्सा हो जाएंगे। तो लोग जो है वो और भी ज्यादा गुस्सा होने लगे। अब गुस्सा होने लगे, गुस्सा होने लगे तो अब पुलिस जो थी ना वो लोगों के ऊपर फायर करना शुरू करने लगी, क्योंकि उन लोगों को कंट्रोल करना था इन सभी के सभी एक्टिविस्ट को। तो कहीं ना कहीं इन एक्टिविटीज को कंट्रोल करने के लिए पुलिस जो है फायर करने लग चुकी थी। साथ ही साथ कई सारे लोग मारे जाने लग गए थे। महात्मा गांधी जी ये देखते हैं कि कई सारे जो लोग हैं, जो निर्दोष लोग हैं, उनको भी मारा जा रहा था, किसके द्वारा, ब्रिटिशर्स के द्वारा। तो अब महात्मा गांधी जी सोचते हैं कि ऐसा तो गलत है, ऐसा तो नहीं होना चाहिए। तो महात्मा गांधी जी सोच ही रहे थे उस टाइम उनको अरेस्ट कर लिया जाता है। महात्मा गांधी जी जैसे ही अरेस्ट होते हैं, शोलापुर का शोला धधक उठता है। वो बोलता है कि महात्मा को कैसे आपने अरेस्ट किया। तो वो पोस्ट जितने भी होते हैं, पुलिस स्टेशन होते हैं, म्युनिसिपल बिल्डिंग्स होती है, लो कोर्ट्स होते हैं, जितने भी आसपास में गवर्नमेंट को सिंबलाइज करने वाले इंस्टीट्यूशंस होते हैं, उनका विरोध वो शुरू कर देते हैं। अब आउटकम क्या आता है कि गांधी जी कहते हैं कि अब ब्रिटिशर्स जो है ना वो थोड़े वायलेंट हो रहे हैं, इंडियंस नहीं, अब ब्रिटिशर्स वायलेंट हो रहे हैं, ये लोगों के ऊपर फायर करना शुरू कर रहे हैं। तो ऐसे में कई सारे लोग मर जाएंगे और उनको बचाने के लिए ही Gandhi ji Gandhi Irwin pact sign करते हैं फिफ्थ ऑफ मार्च 1931 को, जिसमें गांधी जी यह कहते हैं कि हाँ मैं राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को ज्वाइन करूंगा, पर उसके लिए आपको हमारे पॉलिटिकल प्रिजनर्स को छोड़ना होगा। महात्मा गांधी जी के साथ इरविन का ये पैक्ट हो जाता है। Mahatma Gandhi ji round table conference के लिए पहुंचते हैं। महात्मा गांधी जी पहुंचते हैं लंदन। लंदन में पूरी कॉन्फ्रेंस वगैरह होती है। महात्मा गांधी जी को वो पसंद नहीं आती है। महात्मा गांधी जी निराश होकर भारत वापस आ जाते हैं। अब हमें इमेजिन करना है कि हम एक वुमन है और पार्टिसिपेट कर रहे हैं सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में। अब हमें एक्सप्लेन करना है हमारा एक्सपीरियंस कि हमारी लाइफ क्या रही होगी। Women played a very important role in the Civil disobedience movement explain. अब हमें जानना यही है कि लाइक दो क्वेश्चन आपको बता रहे हैं, हमें वुमेन्स का रोल बताना है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में। साफ सीधी बात की आखिर हमें करना क्या है। तो वुमेन्स जो थी ना, उन्होंने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में बढ़ चढ़ के पार्ट लिया था। जैसे ही गांधी जी ने बोला सॉल्ट मार्च शुरू करनी है, वुमेन्स पहुंच जाती है, डेमोन्स्ट्रेशन करने लग जाती है, मार्चेस निकालने लग जाती है, बहुत एक्टिव थी वो जब महात्मा गांधी जी ने सॉल्ट मार्च का आगाज किया, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की शुरुआत करी। ड्यूरिंग द मूवमेंट थाउजेंड वुमेन, जब मूवमेंट चल रहा था हजारों वुमेन जो है वो उसके अंदर घरों से निकलती है, गांधी जी के भाषणों को सुनती है, उन्हें यह लगने लग जाता है कि हाँ ये हमारी ड्यूटी है कि हम अपने नेशन के लिए काम करें। तो इसके लिए वो प्रोटेस्ट करते हैं, मार्चेस निकालते हैं, जो सॉल्ट मैन्युफैक्चर करते हैं, साथ ही साथ जो फैक्ट्रीज होती है उनके बाद वो प्रदर्शन करने लग जाते हैं, फॉरेन क्लोथ को बॉयकॉट करते हैं। तो कहीं ना कहीं उनके जितने भी मोराल्स थे वो यही थे कि हमें देश को आजाद कराना है, ये हमारी ड्यूटी है। साथ ही साथ हम देखते हैं कि कई महिलाओं को अरेस्ट भी किया जाता है। साथ ही साथ move by the Gandhi ji call, अब जब गांधी जी की इस पूरी पुकार को वो सुनते हैं, समझते हैं, तो ऐसे में महिलाओं को लगने लगता है कि देश जो है ना, उस देश में हमें दो तरीके के लोग देखने को मिलते हैं। एक होते हैं मेल्स, एक होती है फीमेल्स। मतलब एक होते हैं आ, वो लोग, एक होते हैं पुरुष जो हमारे देश के लिए लगातार मूवमेंट करते ही जा रहे हैं, और एक है महिलाएं। महिलाओं का जो रोल है ना, वो अभी तक किसी भी मूवमेंट में हमें इतना देखने को नहीं मिला है। तो ऐसे में हमें सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को एक ऐसा मूवमेंट बनाना है जिसमें अगर कभी भी इस इतिहास की बात की जाए तो उसमें महिलाओं का नाम भी शामिल किया जाए। तो ऐसे में महिलाओं का एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट रोल हमें सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में देखने को मिलता है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Why did the political leaders differ sharply over the question of separate electorate? कहा जा रहा है कि जो पॉलिटिकल लीडर्स थे वो डिफरेंट डिफरेंट व्यूज क्यों रखते थे सेपरेट इलेक्टोरेट्स के लिए। सेपरेट इलेक्टोरेट्स और जनरल इलेक्टोरेट, दो टाइप के इलेक्टोरेट होते हैं, जनरल सेपरेट। ठीक है, अब जनरल और सेपरेट में फर्क क्या होता है वो समझ लो। जनरल इलेक्टोरेट के अंदर हम देखते हैं कि जो लोग हैं, जितने भी लोग हैं, जितनी भी सोसाइटी है, उसमें जितने भी सोशल क्लासेस है, सोशल ग्रुप्स है ना, वो मिलके वो मिलके अपने एक लीडर को चुनते हैं, जिसकी कास्ट क्लास कुछ भी हो सकती है, कोई मैटर नहीं करता है। तो जनरल इलेक्टोरेट में सब लोग एक साथ आते हैं और अपने किसी भी एक मेंबर को चुन लेते हैं, उस जिस भी मेंबर को वोट ज्यादा मिलता है वो इलेक्ट हो जाता है। पर सेपरेट इलेक्टोरेट यह कहता है कि किसी एक रिलीजन के लिए ये बनाया जाता है, ठीक है, तो सिर्फ उस एक रिलीजन के लोग ही लीडर की पोजीशन के लिए खड़े होंगे और उस एक रिलीजन के लोग ही उन लीडर्स में से किसी एक लीडर्स को, एक लीडर को चुनेंगे। तो समझ में आया, यहां तो सभी लोग एक साथ आके एक पर्सन को चुनते हैं, पर सेपरेट इलेक्टोरेट के अंदर एक ही रिलीजन के लोग अपने लीडर्स में से किसी एक लीडर को चुनते हैं। तो आपको समझ में आ रहा है कि यहाँ पे अलग, मतलब जैसे अगर ये लेट्स सपोज मुस्लिम्स है ना, तो मुस्लिम ही, अगर आप पर्सन मुस्लिम हो तभी आप उसके लीडर्स को चुन सकते हो, अन्यथा आप उनके लीडर्स को नहीं चुन सकते हो। तो यह जो चीज थी वो गलत थी, ऐसा हमारे पॉलिटिकल लीडर्स का मानना था। अब ऐसा क्यों था तो चलो समझते हैं। By the system of separate electorate, we need such a system when people of one religion only vote for a candidate of their own religion. अब जो एक रिलीजन है, इस एक रिलीजन को इतनी पावर देना कि वो अपने ही लोगों में से किसी एक व्यक्ति को चुने और उसे अपना लीडर बना दे, तो ऐसे में इस पॉलिसीज को हम सेपरेट इलेक्टोरेट कहेंगे। Using such a system was a mischief by the British government who wanted to divide the people. अब कही यही जा रही है स्टोरी कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ने सेपरेट इलेक्टोरेट 1909 मोंटे मॉडलर रिफॉर्म था शायद, उसके अंदर हमें ये देखने को मिला था। अब ऐसा उन्होंने क्यों किया, कोई कारण भी तो होगा, क्योंकि बिना कारण के तो वो लोग ऐसा कुछ करते ही नहीं थे। अब आप खुद सोचो, ठीक है, आ, आप वोट देने जा रहे हैं और आप देखते हैं कि एक लाइन में तो सभी टाइप के लोग खड़े हैं, सभी कास्ट कम्युनिटीज के लोग खड़े हैं, दूसरी लाइन में आप देख रहे हो सिर्फ मुस्लिम लोग हैं, और मुस्लिम लोग जिन लोगों को चुन रहे हैं वो भी मुस्लिम ही हैं और सिर्फ और सिर्फ वही उसको चुन सकते हैं। और हमारे साथ क्या है, हम लोगों को तो एक ही पर्सन को चुनना है, अब वो भले कोई भी हो और हमें उसको चुन लेना है। तो ऐसे में एक प्रॉब्लम ये आ रही थी कि हमने उन लोगों को सेपरेट करा दिया। अब वो लोग जो सेपरेट हुए हैं ना, वो हमेशा के लिए सोसाइटी से सेपरेट हो जाएंगे। हम उन लोगों के बीच में और हम लोगों के बीच में एक डिफरेंस को पाएंगे। डिफरेंस अगर पैदा होंगे तो रायट्स होंगे, रायट्स होंगे तो जो कंट्री है वो डिवाइड होना शुरू होगी। और ब्रिटिशर्स जो थे उनका यही पॉलिसी था, डिवाइड एंड रूल, तो वही यही करना हमारे साथ भी चाहते थे। The different political leader different over the question of separate electorate because of the following reason. अब कुछ रीजन भी रहे होंगे कि आखिर पॉलिटिकल लीडर्स का विचार हमेशा इसके बारे में अलग-अलग ही क्यों रहता रहा करते थे। The Congress leaders opposed the policy of the British government to initiate different peoples in demanding separate electorate. अब कांग्रेस लीडर्स तो इसलिए कहा करते थे क्योंकि अगर एक व्यक्ति विशेष को सेपरेट इलेक्टोरेट दे दिया तो सभी डिमांड करने लग जाएंगे, हमें भी सेपरेट चाहिए, हमारा भी लाइक जो धर्म है, जो रिलीजन है वो अलग है, तो हमें भी अलग से आप सेपरेट इलेक्टोरेट दीजिए। They knew well that it was the mischief by the British government who encouraged pe-, different people to ask a different a separate electorate because such a policy would weaken the national movement. Britishers ये जानते थे कि अगर हमने इनको डिवाइड किया तो ये अपने आप ही टूट फूट के साइड हो जाएंगे और उसके बाद हमें कुछ करना नहीं पड़ेगा। तो ब्रिटिशर्स की इस मिसचीफ को, इस शरारत को हमारे लीडर्स अच्छे से जानते थे, इसलिए ही वो सेपरेट इलेक्टोरेट का विरोध करते थे। The Congress leaders one and all in favour of the joint electorate. तो हमारे जो कांग्रेस लीडर्स थे वो कहते थे कि हमें तो सिर्फ और सिर्फ जॉइंट इलेक्टोरेट से ही मतलब है, मतलब सभी लोग एक जगह आए, जनरल वोटिंग करें, आप लोगों के लिए हम जनरल वे पैदा करते हैं।
अब एक सेपरेट इलेक्टोरेट का क्वेश्चन पूना पैक्ट के दौरान भी उठाया गया था, ठीक है। उसमें बी आर अंबेडकर यह चाहते थे कि हमें भी सेपरेट इलेक्टोरेट दिया जाए, पर महात्मा गांधी जी के प्रयासों से बी आर अंबेडकर का ये जो सेपरेट इलेक्टोरेट का जो प्रयास था वो सफल नहीं हो पाया। क्यों नहीं हो पाया? क्योंकि महात्मा गांधी जी ने अंबेडकर साहब को समझाया कि देखो सर गलत है, अगर हम ऐसा आज करेंगे, अगर आज हमने इनको सोसाइटी से अलग कर दिया तो ये हमारी सोसाइटी से हमेशा के लिए अलग हो जाएंगे और फिर वापस से सोसाइटी में इंटीग्रेशन का जो माहौल बनेगा ना वो बहुत ही ज्यादा मुश्किल होगा। तो इसके लिए हम क्या, क्या काम करते हैं, हम आपको रिजर्व सीट प्रोवाइड करा देते हैं कि हाँ आपकी सीट रिजर्व है, उस रिजर्व सीट से और कोई लड़ नहीं सकता, पर जो वोटिंग है ना वो तो जनरल वोटिंग में ही आप लोगों की करी जाएगी। तो ये करा जाता है, रिजर्व सीट दे दी जाती है और ऐसे में पूना पैक्ट हो जाता है। The Muslim leaders जैसे कि मोहम्मद इकबाल नाम के एक लीडर थे, मिस्टर जिन्ना जो थे, asked for separate electorate to safeguard the political interest. अब मुस्लिम्स जो लोग थे वो सेपरेट इलेक्टोरेट की डिमांड इसलिए कर रहे थे क्योंकि उनका मानना यह था कि हमारे इस इंडिया के अंदर हम जो मुस्लिम है वो माइनॉरिटी है, हिंदू जो है वो मेजोरिटी है। तो ऐसे में कहीं ये जो हिंदूज हैं, जो मेजोरिटी है, वो कहीं हमारे लोगों को नुकसान ना पहुंचा दे, इसी कारण से हमें सेपरेट इलेक्टोरेट चाहिए। Hindus and so in case of joint electorate the Muslim would have a little chance of winning the seats. तो ऐसे में साथ ही साथ उनका ये मानना था कि जब हिंदुओं के ज्यादा लोग हैं ना, तो हिंदुओं के ज्यादा लोग हैं तो क्या होगा कि अगर हिंदू नेता खड़ा हुआ तो वो तो इंस्टेंट जीत जाएगा, पर कोई मुस्लिम नेता खड़ा हुआ तो उसे तो लोग वोट ही नहीं देंगे। तो ऐसे में हमें हमारा सेपरेट इलेक्टोरेट चाहिए जहां पे हम हमारे लोगों को खुद से चुन लेंगे, हमें है ना किसी और के व्यू की, किसी और के वोट की हमें जरूरत नहीं पड़ेगी। ऐसा they would be the mercy of the Hindus. तो कहीं ना कहीं वो अपने ये जो हिंदूज का एक होता है ना दान होने से बच जाएंगे, एक मर्सी, एक भाग्य विधाता टाइप का ऐसा कुछ होने से बच जाएंगे। तो विचार उनके भी ठीक थे कि हाँ भाई मेजोरिटी माइनॉरिटी है तो ऐसा होना चाहिए था, ऐसा उन्हें लगता था। The leaders of the depressed classes, doctor B R Ambedkar की बात करते हैं, बी आर अंबेडकर भी बात करते हैं सेपरेट इलेक्टोरेट की। अब ऐसे में ही fear the dominance of the upper electorates और the upper caste Hindus in the election. अब बी आर अंबेडकर का ये मानना था कि जो अपर कास्ट हिंदूज है ना वो कभी भी लोअर कास्ट हिंदूज को, मतलब कि जो अपने अनटचेबल्स हैं उनको ऊपर आने नहीं देंगे। अगर वो लोग ऊपर आने नहीं देंगे, इसका कहने का मतलब क्या है कि हाई कास्ट हिंदूज जो है वो अपने पॉलिटिकल पावर को सिक्योर कर लेंगे और वो इन लोगों को, अनटचेबल्स को कभी भी लेजिस्लेटिव असेंबली में जाने ही नहीं देंगे, क्योंकि उन्हें इतने वोट मिलेंगे ही नहीं। और इसके कारण क्या होगा, इसके कारण यही होगा कि अनटचेबल्स का कभी भी विकास नहीं हो पाएगा। विचार अच्छे थे, बट महात्मा गांधी जी ने यह समझा कि अगर हमने ऐसा किया तो ये हमेशा हमेशा के लिए इन अनटचेबल्स को हमारी सोसाइटी से अलग रखने वाला काम हो जाएगा। पर ऐसे महात्मा गांधी जी ऐसा करना नहीं चाहते थे। तो महात्मा गांधी जी कहते हैं कि पूना पैक्ट करते हैं, रिजर्व सीट्स आपको दे देते हैं। बात तो वही है ना कि आपको सीट चाहिए तो सीट आपको प्रोवाइड हम करा रहे हैं, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सीट्स मिल जाने के बाद हमारे बी आर अंबेडकर भी बहुत खुश होते हैं। वो भी ये जानते हैं कि देखो साफ सिंपल सी बात है, कि सोसाइटी जो है ना वो एक है। अगर उस सोसाइटी के अंदर डिफरेंट डिफरेंट पार्ट हमने अगर कर दिए ना तो माहौल बिगड़ जाएगा, और अगर माहौल बिगड़ता है तो उसका जो नुकसान है वो एक नेशन को होता है, एक देश को होता है, और देश को अगर नुकसान हो रहा है तो ऐसी कोई भी एक्टिविटीज जो है वो हमें करनी नहीं चाहिए। डॉक्टर बी आर अंबेडकर अपनी जगह सही थे, आ, हो सकता है कि मोहम्मद अली जिन्ना भी अपनी जगह सही हो, हो तो यह भी सकता है कि बाबा रामचंद्र या फिर अल्लूरी सीताराम राजू, सभी अपने तरीकों में अपनी जगह सही हो, भगत सिंह आज़ाद भी, ठीक है, भगत सिंह हो गए, चंद्रशेखर आज़ाद हो गए, ये सब लोग भी अपनी जगह पे सही हो। पर मैटर ये करता है कि सही या गलत, हमें ये फैसला नहीं करना, हमें ये फैसला करना है कि हमारे देश के लिए क्या काम होना चाहिए। देखो अलग-अलग लोग हैं तो अलग-अलग विचार तो होंगे बेटा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बट उन लोगों को एक विचार पे लेकर आना, उन लोगों की मेंटेलिटी, उन लोगों की थॉट प्रोसेस को एक जगह लेकर आना, जो सही है, जो सच है, वो लेकर आना, वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये काम जो है हम लोग ही कर सकते हैं। जब हम जैसे बच्चे पढ़ते हैं, लिखते हैं, लाइक अभी हमारी एज क्या है, अपनी इतनी कोई एज नहीं है कि लाइक अपन कंसिडर किए जाए एक इंटेलेक्चुअल या ऐसा कुछ, तो अपन अभी लोग सब छोटे हैं, छोटे छोटे बच्चे अपन लाइक, है ना। तो ऐसे में अभी हमें बहुत कुछ सीखना है, ठीक है, तो बहुत कुछ सीखने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम चाहिए। तो बेटर यह रहेगा कि फैसला जो है आप जल्दी ना करें कि क्या सही है क्या गलत है, क्योंकि आपकी नॉलेज अभी इनकम्प्लीट है। पहले नॉलेज पता करो, हर चीज के बारे में पता करो, हर चीज को अच्छे से समझो, जानो, एक अपने अंदर एक ललक पैदा करो कि ऐसा है तो क्यों है, ठीक है। ये जब चीज आपको लाइक अंदर से मोटिवेट करेगी ना, तब आप जानोगे कि हाँ लाइफ का असली मतलब क्या है, आखिर ये क्यों है, ये ऐसा क्यों है, ये वगैरह वगैरह, ये सब आपका क्यों जो है वो उस दिन खत्म हो जाएगा। तो अभी के लिए यही है, कोई जज का काम अपन को नहीं करना है, किसी भी टाइप की किसी भी कास्ट, कम्युनिटी, अनटचेबल्स, जैसे मैंने कई बार यहाँ पे डिवाइड किया है, कभी भी किसी को टारगेट नहीं करना है। अपना काम यही है कि आप समझो, प्रॉब्लम समझो, सॉल्यूशन समझो, खत्म कहानी, बस इतनी सी अपन को जरूरत है। साथ रहो, साथ विकास होगा देश का, क्योंकि जब तक विकास नहीं होगा तब तक पूरा देश वहीं अटका रहेगा, ठीक है। तो ग्रोथ के लिए जरूरी है कि हम सभी एक दूसरे से हाथ मिलाएं और आगे बढ़ते रहें, आज के लिए, कल के लिए, हमेशा के लिए। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, वीडियो बहुत अच्छा लगे तो कमेंट भी करना, और अगर वीडियो सर मतलब दिल को छू गया तो आप scoreshala के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.